All good, all well, सब ठीक है? चलो तो बच्चे, this is going to be a last session on contract. देखो कॉन्ट्रैक्ट का सफर इतना बढ़िया रहा, इतने सारे कॉन्सेप्ट्स हमने सीखे, इतने सारे टेक्निकल सेक्शंस को समझा। अब देखो आज फाइनली ये हमारा सफर खत्म हो रहा है, ठीक है। तो अब हमको कैसे इसको अप्रोच करना है, देखो ये जो सेक्शंस हैं वो तो हमने पढ़ लिए, हमने समझ भी लिए, वी नो दी आइडिया, हमको एक रफ आइडिया है कि भाई कहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप क्या करोगे, मतलब जैसे ही आज ये क्लास खत्म होगी सात बजे, what you are expected to do after that. देखो बच्चे, एक जो स्टैट्यूट है आपका, जो बेयर एक्ट है, देखो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर सबसे अच्छी बात यह है कि सेक्शन ज्यादा बड़े-बड़े नहीं है, छोटे-छोटे से सेक्शंस है। तो अगर आप उनको रिवीजन करने बैठ जाओ तो मुझे लगता है पूरा स्टैट्यूट रिवाइज करने में it will not take more than two hours three hours, दो तीन घंटा अगर आप लग के बैठ जाओ तो पूरा स्टैट्यूट रिवाइज कर जाओगे, ठीक है। तो एक तो इस काम को जरूर करना है, जरूर करना है, केवल रीड आउट कर लो। सबको ऐसा होगा, आपको फील होगा कि कोई चीज मुझे याद आ रही है, कोई चीज नहीं आ रही, still read it out, read it out loudly कि आपके कान तक आवाज पहुँचे, और एक आंत में बैठ के उसको पूरे स्टैट्यूट को पढ़ो, धीरे धीरे करके पढ़ो, ठीक है। जैसे एक बार में बीस सेक्शन पढ़ लिए, फिर बीस सेक्शन पढ़ लिए, फिर बीस सेक्शन पढ़ लिए, फिर बीस सेक्शन पढ़ लिए, एक बार इस काम को जरूर करो। ये काम करोगे तो पक्का हो जाएगा, मतलब जो हमारा हमने स्ट्रक्चर बनाया ना वो एकदम मजबूत हो जाएगा दिमाग के अंदर, वो निकलेगा नहीं, ठीक है। तो एक तो इस काम को करना, दूसरा काम आपको ये करना है कि ये जो, अब जैसे हमारे ये सब्जेक्ट खत्म हो गया, इसके ऊपर मैं केसेस लेके आऊँगा। जब तक केसेस की बारी आए तो जो स्टैट्यूटरी क्लैरिटी है, जैसे अगर कोई रिवाइज करते हुए फील हो कि जैसे इस वाले सेक्शन में मेरे को कॉन्फिडेंस नहीं है, तो वहीं जो आपका स्टैट्यूट है उसी सेक्शन में उस पर सर्कल कर लेना पेंसिल से कि ये वाला सेक्शन है, इसमें मेरे को दिक्कत आ रही है। अब आप देखना वीडियोस में कि कौन से वीडियो में वो पर्टिकुलर सेक्शन को एक्सप्लेन किया हुआ है, उस वीडियो को दोबारा देख लेना, ठीक है। तो अभी मान के चलो आप लगभग आपके पास एक हफ्ते या एक हफ्ते से थोड़ा ज्यादा गैप है केस लॉ शुरू होने से पहले, तो बिफोर दैट आप इतना कोशिश करो कि स्टैट्यूट में कोई भी दिक्कत ना हो, फिर हम केस लॉस को समझेंगे। जैसे ही स्टैट्यूट और केस लॉस खत्म हो जाएँगे, now we have a finished complete subject before us, ठीक है। तो इस हिसाब से प्लान आउट कर लो चीजों को। अब आ जाओ बच्चे आज की क्लास पे। अब आप सभी को पता है कि हम एजेंसी के कॉन्सेप्ट के साथ डिस्कस कर रहे हैं फॉर क्वाइट लॉन्ग टाइम, अब तो तीसरी चौथी क्लास होगी एजेंसी के ऊपर, बट हाँ एजेंसी का कॉन्सेप्ट आज हमारा खत्म होने वाला है। So we are going to start with section 222। Last class में हमने 221 तक पढ़ा था, लास्ट सेक्शन मैंने आपको लीन वाले कॉन्सेप्ट वाला पढ़ाया था, बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो। फिर 222 से हम आज शुरू करेंगे और 238 तक जाएँगे, दी वेरी लास्ट सेक्शन। और देखो आज जो सेक्शन हमारे कवर करने के लिए है, बहुत ही सिंपल सेक्शंस है, कुछ भी उसमें रॉकेट साइंस नहीं। आप बिल्कुल ईज पे बैठो, बिल्कुल शांति से सुनो, आराम से समझो। मतलब जितना हम डीपली एजेंसी को समझ चुके हैं ना, इसमें से कुछ भी सरप्राइजिंग नहीं होने वाला आपके। एक दो पॉइंट हैं जो स्टैंड आउट करेंगे, वो मैं आपको समझा दूँगा, ठीक है सर। अभी आपको बिल्कुल पेशेंट रहना है और बिल्कुल शांति से सुनना है जो भी बात यहाँ पे बताई जा रही है। And one of the most important thing बच्चे जो मैं नोटिस कर रहा हूं आप सभी लोगों के अंदर, and which is a very good thing जो मेरे को समझ में आ रही है, कि आप लोग भी उसी स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहे हो। जैसे मैं देखता हूं आपका एक्टिविटी देखता हूं एप्लीकेशन के ऊपर कि आप भले लाइव क्लास ले रहे हो चाहे रिकॉर्डेड वीडियोस ले रहे हो, but you are following up those lectures, those notes की मैं देखता हूं कि कितने लोगों ने नोट्स खोल के देखे हैं, कितनी देर तक खुला हुआ था, ये सब डिटेल आता है मेरे पास कि कितनी देर तक आपने नोट्स की फाइल खोली। And I am very happy about it कि at least you are in the process of doing it. तो बस उसको करते रहना बच्चे, उसको बस रुकने मत देना, ठीक है। चलो अब ये अपना खोलो, क्या कहते हैं, क्लास नोट्स का अपना रजिस्टर खोलो और उसमें लिखना शुरू करो और समझना शुरू करो, दिमाग का भी रजिस्टर खोलो। देखो ये जो सेक्शन है 222 और आगे आने वाले जो एक दो सेक्शंस है, यहाँ पे बच्चे हम लोग ऐसी सिचुएशंस पढ़ेंगे जहाँ पे प्रिंसिपल की कुछ जिम्मेदारियाँ हैं टुवर्ड्स द एजेंट। प्रिंसिपल की जिम्मेदारियाँ टुवर्ड्स द एजेंट। देखो बच्चे कोई भी रिश्ता है दोनों लोगों के कंट्रीब्यूट करने से चलता है, फिर वो चाहे पति पत्नी का हो, भाई बहन का हो या फिर प्रिंसिपल एजेंट का हो। तो अभी तक हमने लास्ट क्लास में कितना बेचारे एजेंट को हमने परेशान किया, बोला उसकी ये जिम्मेदारी, उसकी वो जिम्मेदारी, उसका ये। तो अब हम ये देख रहे हैं कि प्रिंसिपल को भी तो ध्यान रखना पड़ेगा ना चीजों का। तो इंडेमनिटी एक ऐसा कॉन्सेप्ट होता है बच्चे जिसपे क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार। इंडेमनिटी का मतलब होता है टू इंडेमनिफाई, टू कंपेंसेट, और कंपेंसेट का मतलब टू, अ, ऐसी सिचुएशन जहाँ पर किसी व्यक्ति को समान स्थिति में वापस लेके आना। इसका पर्सपेक्टिव क्या है इसको देखो। एजेंट को इंडेमनिफाई करना होगा लॉफुल एक्ट्स के कॉन्सिक्वेंसेस के लिए। बहुत ही प्रैक्टिकली सोचना बच्चे, हम जितना प्रैक्टिकली सेक्शन को देखेंगे ना उतना आसान होगा हमारे लिए। देखो कोई भी जो एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉयर मतलब प्रिंसिपल है किसी भी एजेंट का, उसकी ये जिम्मेदारी है कि ये उस एजेंट को इंडेमनिफाई करेगा उन सारे परिणामों के लिए, उन सारे कॉन्सिक्वेंसेस के लिए जो कॉन्सिक्वेंस उसके लॉफुल एक्ट से निकल के आ रहे हैं, लॉफुल एक्ट से निकल के आ रहे हैं जो उसने किए हैं अपनी अथॉरिटी के अंदर रहते हुए।
तो मतलब अब आप सभी को इतना तो समझ में आ गया है कि कोई भी एजेंट है वो प्रिंसिपल के बिहाफ पे एक्ट करता है, प्रिंसिपल के कहने पे ही कुछ भी करता है। अब ये जो एजेंट कर रहा है प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करके जो भी चीजें, अब उसके कुछ परिणाम भी होंगे। अब आप कुछ भी करते हो, every action has a reaction, positive और नेगेटिव। तो ये जो एजेंट कर रहा है on behalf of the principal, उसके कुछ परिणाम ही होंगे। अब बच्चे वो परिणाम फायदेमंद भी हो सकते हैं, और आप सभी को पता है कि जितना अभी तक हमने पढ़ा है कि कोई भी जो फायदा होता है वो किसको जाता है, प्रिंसिपल को जाता है। पर ऐसा भी हो सकता है कि उन कृत्यों के, उन एक्ट्स के कुछ नुकसान भी हो, डैमेज भी हो, लॉस भी हो। तो ऐसी सिचुएशन में जिम्मेदारी भी प्रिंसिपल की ही होनी चाहिए ना। जो फायदा उठाने की जिम्मेदारी प्रिंसिपल की है तो नुकसान उठाने की भी जिम्मेदारी प्रिंसिपल की ही होनी चाहिए। पर जिम्मेदारी है, पर उसकी दो कंडीशंस हैं इस सेक्शन के अनुसार, और वो दो कंडीशंस ये हैं, उल्टा पढ़ेंगे बच्चे इसको। पहली कंडीशन ये है कि जो भी कुछ उस एजेंट ने किया हो जिसके बारे में वो इंडेमनिटी मांग रहा है, मतलब एजेंट ने कुछ किया उसकी वजह से उसको लॉस हुआ है, नुकसान हुआ है, तो पहली बात तो ये जरूरी है कि उसने जो भी कुछ किया वो अपनी अथॉरिटी के विदिन किया हो। तो वो जो एजेंसी का कॉन्ट्रैक्ट है, एजेंसी के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर प्रिंसिपल ने जो भी अथॉरिटी दे रखी है अपने एजेंट को, तो उसका जो एक्ट है वो उसकी अथॉरिटी के विदिन आना चाहिए। अगर उसने कोई भी चीज अथॉरिटी के बियॉन्ड जाके की है वो यहाँ पे कवर नहीं होगी। The first point is the act must be within the authority. For example, अगर उसको घर बेचने के लिए, अ, अपॉइंट किया है तो उसका जो काम है, जो एक्ट है जिसकी वजह से उसे नुकसान हुआ है, वो घर बेचने के ही रिलेशन में होना चाहिए। और दूसरा और महत्वपूर्ण बात यह है, इसको हम इंटर रिलेट करेंगे आगे आने वाले एक सेक्शन से भी, कि वो जो एक्ट है एजेंट का, भले ही वो अथॉरिटी के अंदर क्यों ना हो, पर वो लॉफुल होना चाहिए, कानूनी होना चाहिए। तो अगर कोई एजेंट एक्ट कर रहा है, वो कर तो अपनी अथॉरिटी के अंदर रहा है, जैसे घर बेचने का काम था तो घर बेचने का ही काम कर रहा है, पर जो वो मीन्स यूज कर रहा है, जो वो तरीका अपना रहा है, वो तरीका गैर कानूनी। अब घर तो बच्चे कानूनी तरीके से भी बेचा जा सकता है, गैर कानूनी तरीके से भी बेचा जा सकता है, मतलब हर काम दुनिया में जो भी काम है वो दोनों तरीके से किए जा सकते हैं। तो it has to be within the authority as well as lawful. तो अगर कोई भी एक्ट एजेंट के द्वारा अनलॉफुली किया गया है, गैरकानूनी तरीकों से, गैरकानूनी माध्यम से किया गया है, तो ऐसी परिस्थिति में अगर उसकी वजह से कोई भी नुकसान होता है एजेंट को, तो प्रिंसिपल जिम्मेदार नहीं है इंडेमनीफाई करने के लिए। तो ये दोनों कंडीशंस जो है ना, within authority and lawful, ये दोनों सेटिस्फाई होने चाहिए। They are not alternative to one another, they coexist, दोनों सेटिस्फाई होने चाहिए। जब ये दोनों सेटिस्फाई होंगी तब ये सेक्शन 222 पिक्चर में आएगा और हर एक नुकसान जो एजेंट को हुआ है उसकी भरपाई उसको करनी होगी। ठीक है, so that is the basic फंडा जो इस सेक्शन का है। क्लियर है? समझ में आ गया बच्चे? लॉफुल वाली बात समझ में आ गई, अथॉरिटी वाली बात समझ में आ गई? चैट बॉक्स में बताएँगे बच्चे यस टाइप करके फटाफट से। क्लियर है? क्विकली, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप चलना है। आप जैसे एक पॉइंट हमने समझ लिया, याद रखना, दिमाग में बिठा के रखो। 222 means lawful authority and lawful, authority and lawful. अब देखो मिलता जुलता सेक्शन है अगला सेक्शन 223। यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व है। कौन सा कॉन्सेप्ट? इंडेमनिटी का, कि हमारे प्रिंसिपल की जिम्मेदारी है कि वो इंडेमनीफाई करता है एजेंट को उसके होने वाले किसी भी नुकसान के लिए, अगर, अगर यहाँ पे ये अगर बदल जाता है तो कोई भी व्यक्ति जो दूसरे व्यक्ति को कोई काम करने के लिए रखता है, मतलब कोई भी प्रिंसिपल जब एजेंट को अपॉइंट करता है और वो जो एजेंट है जिसको अपॉइंट किया गया है वो कोई कार्य करता है, वो कोई कृत्य करता है, और वो जो कृत्य कर रहा है वो गुड फेथ में कर रहा है। बहुत ध्यान से देखना बच्चे, वो जो कृत्य कर रहा है वो गुड फेथ में कर रहा है। ऐसी परिस्थिति में ये जो एम्प्लॉयर है, मतलब ये जो प्रिंसिपल है, उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो उस एजेंट को इंडेमनीफाई करता है उसके एक्ट के सारे परिणामों के लिए। तो यहाँ पर जो इंडेमनिफिकेशन की रिक्वायरमेंट्स हैं वो बच्चे सेम हैं। कोई एजेंट है जिसको अपॉइंट किया गया है फॉर ए पर्टिकुलर पर्पस, और वो जो एजेंट है, फिर से वही बता रहा हूँ बच्चे, विद इन अथॉरिटी एक्ट कर रहा है, लिखा नहीं है बट ये हमको इंप्लाई करना ही होगा। विद इन, अभी इसका मतलब भी समझाऊँगा आपको, ये अथॉरिटी का मतलब क्या है। विद इन अथॉरिटी एक्ट कर रहा होना चाहिए वो व्यक्ति, एजेंट जो है, और दूसरा वो जो भी कुछ कर रहा है गुड फेथ में कर रहा है, वो जो भी कुछ कर रहा है गुड फेथ में कर रहा है। अब देखो विद इन अथॉरिटी तो हमको समझ में आता है कि भाई एक कॉन्ट्रैक्ट होगा, उसके अंदर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी होंगी, और अगर वो व्यक्ति उन्हीं कामों को कर रहा था जब नुकसान हुआ तो इट वुड बी कवर्ड।
पर ये गुड फेथ क्या है? What is good faith? Lawful आसान था समझना, क्योंकि everything that is legal is lawful and everything that is illegal वो अनलॉफुल है। तो हम देख लेते थे कि कोई भी चीज अगर कानून के खिलाफ जा रही है तो वो ऑब्वियसली अनलॉफुल हो जाएगी, तो हमको कानून पता है, सर्टेनिटी है हमारे पास। पर ये गुड फेथ का जो क्राइटेरिया है, दिस इज वेरी सब्जेक्टिव। इसके लिए आपको देखने पड़ते हैं facts and circumstances in every case, कि वो जो व्यक्ति, जो एजेंट है, जब वो उस कृत्य को कर रहा है जिसके बारे में उसको अथॉरिटी दी गई है, वो उस कृत्य को बोनाफाइड तरीके से कर रहा है, गुड फेथ में कर रहा है या नहीं। अगर कोई भी काम एजेंट अपनी तरफ से गुड फेथ में करता है, किसी भी तरीके की कोई भी बदमाशी, कोई भी इंटेंशनल, अ, नुकसान पहुँचाने की वो दिमाग में नहीं रखता है, तो ऐसी सिचुएशन में भले ही उसके एक्ट की वजह से अगर कोई नुकसान होता भी है तो उसकी भरपाई जो है वो हमारा प्रिंसिपल करता है। उसकी भरपाई जो है वो हमारा प्रिंसिपल करता है। ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल मानो कि कोई एक प्रिंसिपल है और उसका एक एजेंट है। अब प्रिंसिपल ने एजेंट को बोला कि मेरे पास हंड्रेड टिन्स ऑफ ऑयल पड़े हुए हैं, आप मेरे ऑयल्स को बिचवा दो, बिकवा दो। एजेंट ने प्रिंसिपल की बात पे भरोसा करके क्या किया, एक, एक दुकानदार को पकड़ा और उसको बताया कि भाई इतने हमारे पास ऑयल हैं, आप खरीदोगे? शॉपकीपर ने कहा हाँ ठीक है मैं खरीद लूँगा। प्राइस वाइस हो गया, सब कुछ हो गया। फिर क्या हुआ, जब वो डेट, डेट ऑफ डिलीवरी आई, जब पैसे, वो ऑयल डिलीवर करने की बात हुई, तो वो जो प्रिंसिपल है जिसने उस एजेंट को अपॉइंट किया था इसी काम के लिए, वो मुकर गया। वो कह रहा है कि मैं तो किसी और को बेचूँगा या फिर मैंने तो पहले से ही बेच दिया, मतलब whatever circumstances he did not deliver that oil. तो यहाँ पे बीच में फंस गया एजेंट, क्योंकि उसने, अ, कमिटमेंट कर रखा है उस दुकानदार को। अब दुकानदार तो एजेंट को पकड़ेगा और दुकानदार का लॉस जो भी हुआ होगा वो एजेंट से वसूलेगा। तो अगर ये जो एजेंट है वो बोनाफाइड तरीके से एक्ट, एक्ट कर रहा था अपनी अथॉरिटी को एक्सरसाइज करते वक्त, तो उसका जो भी नुकसान हुआ होगा उसकी जिम्मेदारी होगी कि प्रिंसिपल उसकी भरपाई करे। ठीक है, तो ये दोनों पर्सपेक्टिव आपको ध्यान रखने हैं कि वो जो भी कर रहा हो वो विद इन अथॉरिटी कर रहा हो और जो भी कर रहा हो वो गुड फेथ में कर रहा हो, मतलब उसके दिमाग में कोई भी चालाकी, कोई भी बदमाशी, कोई भी इल विल नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ऐसे इस तरीके से हमको काम समझना है। तो these are the two sections बच्चे जो इंडेमनिटी के बारे में बात करते हैं। किसके बारे में बात करते हैं? इंडेमनिटी के बारे में। एक में किसी एक्ट की, देखो विद इन अथॉरिटी दोनों में कॉमन है, इस सेक्शन में भी इस सेक्शन में भी, दोनों जगह विद इन अथॉरिटी कॉमन है। डिफरेंस क्या है, यहाँ पे जो एक्ट है वो लॉफुल है और यहाँ पे जो एक्ट है वो गुड फेथ में। बच्चे हर एक एक्ट जो गुड फेथ में वो लॉफुल तो होगा ही, बट गुड फेथ की रिक्वायरमेंट और लॉफुल की रिक्वायरमेंट में बस यही फर्क है कि good faith is a subjective criteria जहां पे आपको फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को जज करना पड़ता है, और on the other hand lawful जो है वो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया है जहां पे प्रेजेंट स्टेट ऑफ लॉ देखकर किसी भी जगह का, किसी भी शहर का, किसी भी कंट्री का आपको पता चलता है कि कोई भी एक्ट लॉफुल है या नहीं। ठीक है, so this is how you relate, inter relate these two sections. इसी में बच्चे आखिरी एक सेक्शन है जो जुड़ा हुआ है हमारे वही लॉफुल अनलॉफुल वाली बात से। इसको बड़ा ध्यान से सुनना, इसको कभी-कभार सवाल में पूछ लिया जाता है, और अगर सवाल आया तो आपको दोनों सेक्शंस को लिखना होगा, 222 को भी और इसको भी, और टाइम मिले तो 230 को भी लिखना पड़ेगा। बच्चे यहाँ पे एक एब्सोल्यूट रूल बनाया गया है 224 के अंदर। यहाँ पे बोला गया है कि अगर कोई एजेंट, बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर कोई एजेंट क्रिमिनल एक्ट करता है, अगर कोई एजेंट क्रिमिनल एक्ट करता है तो ऐसी परिस्थिति में वो जो हमारा प्रिंसिपल है उसकी कोई भी जिम्मेदारी नहीं होती है एजेंट की तरफ। ये एब्सोल्यूट रूल है, इसको ऐसे ही लिखना नोट्स में, एब्सोल्यूट रूल। एब्सोल्यूट रूल मतलब विद नो एक्सेप्शंस। अगर एजेंट ने कोई भी क्रिमिनल एक्ट किया है, क्रिमिनल एक्ट मतलब क्या हो गया, इंप्लाइडली वो अनलॉफुल है। देखो क्रिमिनल होने में और अनलॉफुल होने में क्या फर्क होता है? हर वो चीज जो कानून के द्वारा अलाउड नहीं है वो अनलॉफुल कहलाती है, और ये जो कानून है जिसके द्वारा वो अलाउड नहीं है वो सिविल कानून भी हो सकता है, क्रिमिनल कानून भी हो सकता है। जैसे टॉर्ट के अंदर भी आ सकता है, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर भी आ सकता है, और आपका आईपीसी के अंदर भी आ सकता है। तो वो कहलाता है अनलॉफुल। अनलॉफुल एक ब्रॉडर, ब्रॉडर पर्सपेक्टिव है, हर चीज जो कानून के खिलाफ जाती है, गैर कानूनी चीज मतलब अनलॉफुल। जब हम किसी एक्ट को क्रिमिनल बोलते हैं तो वो एक स्पेसिफिक सिचुएशन है, वहां पे वो चीज है तो गैर कानूनी, पर वो क्रिमिनल लॉ के अनुसार गैर कानूनी है, मतलब आईपीसी के अंदर या बाकी किसी क्रिमिनल स्टैट्यूट के अंदर की एक्टिविटी है। तो इतना सा फर्क है 222 और 224 में। 222 का होराइजन कंपैरेटिवली बड़ा है because it talk, talks of unlawfulness of the act, which includes civil and criminal side both. But section 224 only talks of criminal actions. तो आईपीसी के अंदर या फिर किसी क्रिमिनल स्टैट्यूट के अंदर ये जो एक्ट है प्रिंसिपल का, एजेंट का गिरना चाहिए। इसकी वजह से बच्चे फर्क भी है, क्योंकि सेक्शन 224 कहता है कि अगर कोई एजेंट, बहुत ध्यान से सुनना, अगर कोई एजेंट ऐसे एक्ट को करता है जो क्रिमिनल नेचर का है और उसकी वजह से किसी को नुकसान होता है, किसी को तो नुकसान होगा ही भाई, क्रिमिनल नेचर का वो एक्ट है। इस एक्ट के लिए कभी भी प्रिंसिपल को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता।
डिस्पाइट द फैक्ट, हो सकता है, हो सकता है कि प्रिंसिपल ने वो अनलॉफुल एक्ट करने के बारे में उसको अथॉरिटी दी हो। हो सकता है कि प्रिंसिपल ने उसको ये तक वादा किया हो कि तुम कर दो और कल को अगर कोई परेशानी हुई तो मैं देख लूँगा। Even in such situations also principal की कोई जिम्मेदारी नहीं है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ए ने बी को बोला तू सी की पिटाई कर दे, मैं देख लूँगा पुलिस को, मैं देख लूँगा केस को, और जो भी ख-, खर्चा उठाना पड़ेगा मैं उठाऊँगा, तू बस इसकी पिटाई कर दे। अब बी ने सी की पिटाई कर दी, अब सी के पीछे सब लोग भाग रहे हैं, उससे पैसा वैसा वसूल हुआ जा-, वसूला जा रहा है कि उसने इतनी चोट पहुंचाई, उतना चोट पहुँचाया। वो कह रहा है पैसा ए देगा, ए की कोई जिम्मेदारी नहीं, डिस्पाइट द फैक्ट कि उसने बोला हो, डिस्पाइट द फैक्ट कि उसे प्रॉमिस किया हो। क्योंकि कोई भी, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, कोई भी अथॉरिटी जो एक अनलॉफुल ऑब्लिक क्रिमिनल एक्ट के बारे में है वो एजेंसी लॉ के अंदर रिकॉग्नाइज नहीं होती। तो there can be no agency, ध्यान से सुनिए, there can be no agency for an unlawful act. Simple. जैसे ही कोई एजेंसी अनलॉफुल एक्ट के बारे में बनाई जाती है वो हमारे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के परव्यू से बाहर चली जाती है, और इन सेक्शंस का इस्तेमाल करके किसी को भी किसी भी लायबिलिटी के लिए जिम्मेदार नहीं बनाया जा सकता, चाहे उसने कुछ भी किया हो। So there is, there can be no agency when there is unlawfulness. और उसी का एक कंपोनेंट है ये क्रिमिनलिटी, ठीक है। यही जो मैंने आपको रूल बताया अभी, उसी से ये दोनों सेक्शंस निकले हैं, सेक्शन 222 भी और 224 भी। 222 के अंदर ये जरूरी था कि वो जो एक्ट है वो अथॉरिटी के अंदर भी होना चाहिए और वो लॉफुल भी होना चाहिए। The point it goes out of that lawfulness, no responsibility. जो भी लायबिलिटी होगी अगर उस एक्ट की वजह से किसी थर्ड पर्सन को नुकसान पहुँचा है तो वो एजेंट की खुद की पर्सनल लायबिलिटी होगी, प्रिंसिपल की कोई जिम्मेदारी नहीं है। सेम 224 कि अगर कोई क्रिमिनल एक्ट कर रहा है एजेंट, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो उसको बोला गया है, डिस्पाइट द फैक्ट कि उसको प्रॉमिस किया गया था, ठीक है। तो these are the three sections जो आपको याद रखने हैं, 222, 223 और 224। अब पहले मुझे बता दो तीनों सेक्शंस क्लियर हैं बच्चे? तीनों सेक्शन समझ में आए हैं? 222, 223, 224, आर यू ऑल क्लियर? कहीं पे कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। समझ पा रहे हो तीनों में क्या फर्क है, क्या रिलेशनशिप है?
ठीक है, वेरी गुड। अब बस एक कंपोनेंट है जो लगभग लगभग तीनों सेक्शंस में आया है, 222 में भी आया, 223 में भी आया और 224 में भी आया। और ये जो, अ, कंपोनेंट है ये बड़ा, उम, आई, I would say ये एक ऐसा कंपोनेंट है जिसको हमको समझना पड़ेगा, और वो है विद इन अथॉरिटी वाली बात। चाहे 222 हो, ये जरूरी था कि जो भी कुछ किया गया हो एजेंट के द्वारा वो उसकी अथॉरिटी में रहा हो, चाहे वो 223 रहा हो, वहाँ पे भी भले ही लिखा नहीं है, but there is that is the implication कि एक्ट ने, जो एजेंट ने जो भी कुछ किया गुड फेथ के साथ, that has to be within the authority. Same way 224 की जो भी क्रिमिनल एक्ट है that must fall within the purview. अब देखो ये जो विद इन अथॉरिटी वाली बात है ये कैसे होती है भाई, कैसे, क्या, किस किस प्रकार की अथॉरिटी होती है किसी भी एजेंट के पास। बहुत ध्यान से देखना बच्चे, ये आपको कहीं पे लिखा हुआ नहीं मिलेगा, इसका चार्ट भी बना लो और इसको समझ भी लो। तो ऐसे समझ लो, types of authority, types of authority of an agent. देखो पहले अथॉरिटी होती है, सबसे पहली अथॉरिटी होती है जो सबसे कॉमन है, एक्सप्रेस अथॉरिटी। अब ये एक्सप्रेस आप ट्रेन मत समझ लेना इसको। एक्सप्रेस अथॉरिटी मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लिखा हुआ है कि ये अथॉरिटी आपको दी गई है, तो साफ-साफ लिखा हुआ है या फिर साफ-साफ मुँह से बोला गया है, दिस इज एक्सप्रेस अथॉरिटी। ये सबसे कॉमन है और सबसे आसान है साबित करने के लिए, सबसे क्लियर, सबसे प्रिसाइज। दूसरे प्रकार की अथॉरिटी होती है बच्चे implied authority. Implied authority, implied authority का मतलब है ऐसी अथॉरिटी जो लिखी हुई नहीं है प्रत्यक्ष रूप से, जो बोली नहीं गई थी प्रत्यक्ष रूप से, बट जो कंडक्ट है पार्टीज का एक दूसरे की तरफ, जिस तरीके से वो एक दूसरे की तरफ व्यवहार कर रहे थे, जो उनकी अंडरस्टैंडिंग थी, उससे कोई अथॉरिटी निकल के आ रही है। जैसे मकान मालिक का ब्रोकर को चाबी दे देना, तो दैट इज द इम्प्लीकेशन कि ब्रोकर के पास अथॉरिटी है कि वो घर दिखा सकता है प्रोस्पेक्टिव किराएदारों को, उसमें लिखा नहीं है, but the conduct is showing that. तो इंप्लाइड अथॉरिटी में जो पार्टीज का कंडक्ट है एक दूसरे की तरफ, conduct to each other, agent का प्रिंसिपल की तरफ, प्रिंसिपल का एजेंट की तरफ, कंडक्ट टू ईच अदर, वो डिटरमाइन करता है कि क्या इंप्लाइड अथॉरिटी है। एक्सप्रेस अथॉरिटी तो आपको पता है, कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स, टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, तो ये तो समझ गए, दो प्रकार की अथॉरिटी होती है। सबसे कॉमन अथॉरिटीज बच्चे ये दो प्रकार की होती हैं। सबसे आसान ये होती है, दूसरे नंबर पर ये होती है कि फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को देख के हम अंदाजा लगा लेते हैं। फिर आती है बच्चे तीसरी अथॉरिटी, और इस तीसरी अथॉरिटी को बोलते हैं हम ऑस्टेंसिबल अथॉरिटी, O S T E N S I B L E. Cross check कर लेना स्पेलिंग को, I am bad with spellings. ठीक है, ऑस्टेंसिबल अथॉरिटी। ऑस्टेंसिबल अथॉरिटी का मतलब क्या होता है? ऐसी अथॉरिटी जो ना ही लिखी हुई है, ऐसी अथॉरिटी जो पार्टीज ने एक दूसरे को ना ही कंडक्ट से दर्शाई है, पर ऐसी अथॉरिटी जो उस एजेंसी का नेचर देखते हुए जरूरी है, presumed by nature of agency. Presume, presumed लिखा है, ठीक है, presumed by nature of agency, कि जिस तरीके के काम के लिए आपने उसको अपॉइंट किया है उसमें वो चीज तो होनी ही चाहिए, उसके बिना काम चलेगा ही नहीं। तो ऐसी चीज भले ही ना लिखी है, भले ही कंडक्ट से ना दर्शाई है, वो हम मान लेते हैं कि that falls within the authority of the agent. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अपना फार्म हाउस बेच रहा हूँ, सेल ऑफ कर रहा हूँ, तो उसमें ये इंप्लाइड अथॉरिटी है कि वो जो हमारा ब्रोकर है वो हमारे प्रोस्पेक्टिव बायर्स को ला सकता है उस फार्म हाउस को दिखाने के लिए, वरना वो कैसे बेचेगा उसको, फोटो दिखाकर, right. So some actions which though not written, not implied by the conduct, जब हमने एग्जांपल लिया था इंप्लाइड वाला तो उसने चाबी दी थी, तो देयर वाज दिस कंडक्ट, इस कंडक्ट की वजह से हम बोल रहे थे कि वो इंप्लाइड अथॉरिटी है। अगर वो चाबी नहीं भी देता तो वो ऑस्टेंसिबल अथॉरिटी के अंदर आ जाता, क्योंकि दिस इज अ सिचुएशन कि उसके बिना, उस अथॉरिटी के बिना वो एजेंसी पूरी हो ही नहीं सकती, उसका पर्पस पूरा हो ही नहीं सकता। तो ये तीसरे नंबर की अथॉरिटी होती है। ये अथॉरिटी को भी प्रूव करना ज्यादा कठिन नहीं है, हमको बस थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ता है, अंडरस्टैंडिंग लगानी पड़ती है और देखना पड़ता है कि कौन-कौन सी चीजें एजेंट के द्वारा करना एसेंशियल है इस एजेंसी को पूरा करने के लिए, जो लिखी हुई नहीं है या कंडक्ट से इंप्लाइड नहीं है, वो सारी ऑस्टेंसिबल अथॉरिटी की, अ, कैटेगरी में जाती है। And finally comes the fourth category, जो सबसे डेंजरस कैटेगरी है। ये कैटेगरी है बच्चे अपारेंट अथॉरिटी।
Apparent authority, apparent authority ये in the real sense authority है ही नहीं, ये कभी दी ही नहीं गई एजेंट को, ना ही एक्सप्रेसली, ना ही by conduct with one another, ना ही ऑस्टेंसिबली वो जरूरी है उस एजेंसी के पर्पस के लिए। ये अपारेंट अथॉरिटी ऐसी अथॉरिटी है जो पिक्चर में आती है बिकॉज ऑफ, बिकॉज ऑफ, ध्यान से देखना, because of conduct of the principal, because of the conduct of the principal towards third parties, towards third parties. Apparent authority निकल के आती है प्रिंसिपल के व्यवहार से, जो व्यवहार प्रिंसिपल किसी तीसरे व्यक्ति के साथ कर रहा है, अपने एजेंट के साथ नहीं। उसके एजेंट के साथ जो व्यवहार है उसके, उसके अंदर से इंप्लाइड अथॉरिटी निकल के आती है। जैसे उसने अपने एजेंट को चाबी दे दी घर की, पर अपारेंट अथॉरिटी के अंदर केवल प्रिंसिपल का कंडक्ट, केवल प्रिंसिपल का कंडक्ट मैटर करता है, एजेंट का नहीं। और प्रिंसिपल का कंडक्ट किसकी तरफ है? तीसरे लोगों की तरफ, थर्ड पार्टीज की तरफ, जिनके साथ वो एजेंट डील कर रहा है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल दूँ, मैंने एजेंट को किसी जेड चीज के बारे में, किसी जेड चीज के बारे में अथॉरिटी नहीं दी है, ना ही दी है, ना ही कंडक्ट से दर्शाई है उसको, ना ही वो जेड ऐसी चीज है जो बहुत जरूरी होनी चाहिए एजेंसी के पर्पस के लिए। तो इन तीनों में से किसी कैटेगरी में नहीं गिर रहा जेड। पर मैं एज अ प्रिंसिपल उस थर्ड पार्टी के सामने या उस थर्ड पार्टी के प्रेजेंस में इस तरह से एक्ट कर रहा हूँ जिससे कि उस थर्ड पार्टी को लगे कि मैंने ये जेड काम की अथॉरिटी उसको दे रखी है, एजेंट को दे रखी है। तो मैं अपने कंडक्ट से ये पोर्ट्रे कर रहा हूँ किसी थर्ड पर्सन को कि कोई अथॉरिटी जो एजेंट के पास असली में नहीं है वो उसके पास है। तो ये जो मेरा पोर्ट्रेयल है इससे मैं बाइंड हो जाता हूँ। तो कल को अगर उस थर्ड पर्सन ने मेरे उस कंडक्ट की वजह से ये विश्वास कर लिया कि मेरे एजेंट के पास इस बारे में अथॉरिटी थी, जबकि असली में उसके पास ऐसी अथॉरिटी नहीं थी, और उस बिलीफ पे वो उस एजेंट के साथ डीलिंग कर दे उस चीज के बारे में, तो प्रिंसिपल बाउंड होगा towards that third party. In reality क्या हुआ है? इन रियलिटी क्या हुआ है? एजेंट ने ऐसा काम किया है जो उसकी अथॉरिटी से बाहर था। वो काम करने की अथॉरिटी प्रिंसिपल ने कभी नहीं दी थी एजेंट को, पर वो फिर भी बाउंड है। ये एक एक्सेप्शन है इस रूल का। हम बोलते हैं ना कि principal is bound only to the extent जो उसने अथॉरिटी दी है अपने एजेंट को, पर ये इस प्रिंसिपल का एक्सेप्शन है। And it is only for the reason क्योंकि उसने अपने कंडक्ट से उसको बुलाया है। उसकी, उसके इस कंडक्ट की वजह से जो उसने थर्ड पर्सन की तरफ किया, उसकी वजह से एजेंट पे अथॉरिटी नहीं आ गई उस काम को करने की। एजेंट क्लेम नहीं कर सकता इस बात को कि तुम तो ऐसा ऐसा करके दिखा रहे थे तो मेरे पास अथॉरिटी आ गई। नहीं, अथॉरिटी अब भी नहीं आई। अब भी जो एजेंट ने किया है वो अपनी, अगर मैं बात करूँ प्रिंसिपल और एजेंट की एक दूसरे की तरफ, तो जो भी कुछ किया है एजेंट ने वो अपनी अथॉरिटी से बियॉन्ड किया है, पर फिर भी प्रिंसिपल को बाइंड कर रहे हैं टुवर्ड्स दोज थर्ड पर्सन्स, जिस थर्ड पर्सन्स को उन्होंने ऐस, उसने ऐसा दर्शाया कि मैंने एजेंट को ये अथॉरिटी दे रखी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने एक ब्रोकर को अपॉइंट किया है और ब्रोकर को मैंने अपॉइंट किया है फॉर द पर्पस कि वो मेरा फार्म हाउस रेंट पे उठा दे, रेंट पे उठा दे, एक्सप्रेसली किया है। कंडक्ट से मैंने उसको चाबी भी देखी दे दी कि वो दिखाता रहे। ऑस्टेंसिबल अथॉरिटी जो भी जरूरी चीजें हैं वो उसके पास है कि वो किराए पे उठा सके, एडवांस एडवांस ले सकता है। अब कोई थर्ड पार्टी देखने आई थी उस फार्म हाउस को और सोफे पे बैठे थे सब लोग, और ये प्रिंसिपल ऐसी ऐसी बातें कर रहा था, इस तरीके से कंडक्ट दिखा रहा था उस थर्ड पार्टी के सामने कि ऐसा प्रतीत हो कि इस एजेंट के पास उस फार्म हाउस को ना केवल किराए पे उठाने की पावर है, बल्कि एजेंट अगर चाहे तो उसको सेल ऑफ भी कर सकता है, ये भी अथॉरिटी उसके पास है, ऐसा दर्शाने की कोशिश की। या तो ऐसा बोला या फिर किसी ने ऐसा बोला तो उसको मना नहीं किया। तो अपने कंडक्ट से किसी थर्ड पार्टी को ऐसे रिप्रेजेंट किया that the agent has the authority to sell, जो इन रियलिटी में उसके पास नहीं थी। तो इसकी वजह से एजेंट के पास अथॉरिटी नहीं आ जाएगी बेचने की। एजेंट जो कर रहा है वो गलत कर रहा है, but the only fact is कि टुवर्ड्स दैट थर्ड पार्टी जिसको उसने ऐसा दिखाया, कल को अगर उसने इस विश्वास पे एजेंट से खरीद लिया घर और एजेंट पैसे लेके भाग गया, तो प्रिंसिपल बाउंड रहेगा, प्रिंसिपल बाउंड रहेगा उस सेल्स से, उसका बिक गया farm house. So you have to be very very serious about your conduct. अब मुझे जल्दी से बताओ कि आप सभी लोगों को ये चारों टाइप की अथॉरिटी समझ में आ गई हैं? चैट बॉक्स में बच्चे वही टाइप करेंगे फटाफट से।
अभी ऑल क्लियर? ये डायग्राम बना लोगे एग्जाम में आके, एजेंसी पे अगर क्वेश्चन आए, कोई भी सेक्शन हो, ये डायग्राम आपको चेप के ही आना है। और ऐसे ही द रीजंस ऑल्सो, ये थर्ड, थर्ड सेगमेंट भी, ठीक है। अब देखो, अब आप अपने आप दिमाग में कॉन्टेक्स्ट लगा लो कि मैंने आपको जो दो सौ चौ-, 222 पढ़ाया, लॉफुल वाला 223 पढ़ाया, आपको जो गुड फेथ वाला और 224 पढ़ाया जो क्रिमिनल वाला, तीनों में जो अथॉरिटी शब्द का मैं इस्तेमाल कर रहा था वो इन चारों सेंस में कर रहा था, ठीक है। बेसिकली उन तीन सेंसों में, बट कुछ सिचुएशंस में वो अपारेंट अथॉरिटी भी कवर हो जाती है, ठीक है। तो ये एक सेगमेंट खत्म हो गया बच्चे हमारी क्लास का। Now we are moving to the second segment, और वो शुरू होता है 225 से। बच्चे सेक्शन 225 के अंदर कंपेंसेशन की बात हो रही है, उसमें क्या था, इंडेमनिटी। बच्चे देखो ये दो श-, कुछ शब्द आपको बार-बार सुनाई देते रहते होंगे, इंडेमनिटी, कंपेंसेशन, डैमेजेस, ये ऐसी सिचुएशंस हैं जो ऐसे एक्सप्रेशंस हैं जहाँ पे सब जगह पैसा ही आ रहा है, पर हम फर्क नहीं समझ पाते उनके बीच में। देखो फर्क है उनके लॉजिकल रीजन का कि उसकी वजह क्या है। पैसे की पेमेंट की वजह डिटरमाइन करती है कि उसको कंपेंसेशन बोलना चाहिए, इंडेमनिटी बोलना चाहिए, डैमेजेस बोलना चाहिए। इंडेमनिटी में हम उस व्यक्ति को जिसका नुकसान हुआ है, हमारे एजेंट का, उसको उसी स्थिति में ला रहे हैं जैसा उसका नुकसान हुआ ही नहीं था। दैट इज द रीजन कि हम उसको इंडेमनिटी बोल रहे थे। कंपेंसेशन का मतलब होता है कि अगर किसी का नुकसान हुआ है तो उसको कंपेंसेट करना है, और कंपेंसेशन कई बार उस स्थिति से आगे भी जा सकता है, उसको सेम स्थिति से बराबर लाके उसको आगे भी बढ़ा सकते हैं। मानो किसी का अगर हजार रुपए नुकसान हुआ तो उसको ग्यारह सौ रुपए तक दिलवा सकते हैं कंपेंसेशन के अंदर। बट इंडेमनिटी, रिकवरी, ऐसी सब जगह पे it has to be the exact amount. तो ये कुछ छोटे-छोटे फर्क हैं, इसमें कभी बात आगे चर्चा करूँगा मैं। सेक्शन 225 में बच्चे कंपेंसेशन की बात है, और ये जो कंपेंसेशन है वो किसको जाता है, एजेंट को जाता है। क्यों जा रहा है ये एजेंट? एजेंट को कंपेंसेशन इंजरी के लिए जा रहा है। जो इंजरी किस वजह से हुई है, प्रिंसिपल की नेग्लिजेंस की वजह से हुई है। अब देखो बच्चे, आप सभी को पता है कि कोई भी रिलेशनशिप हो, जैसे ये प्रिंसिपल एजेंट का ही रिलेशनशिप ले लो, तो प्रिंसिपल की जिम्मेदारी है कि वो अपनी तरफ से ऐसी कोई भी चीज ना करे जिससे एजेंट को नुकसान पहुँचे। हम एजेंट से जब एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो बोनाफाइड एक्ट करेगा, कि वो गुड फेथ में एक्ट करेगा, तो ऑब्वियसली वी कैन प्रिज्यूम कि एजेंट भी कुछ, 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 किसी हद तक तो जिम्मेदार रहेगा इन सारी चीजों के बारे में।
तो यहाँ पे बच्चे एक हमारे पास ऐसा सेक्शन है जो नेग्लिजेंस के कॉन्सेप्ट की बात करता है। समझिएगा बच्चे इस बात को, नेग्लिजेंस के कॉन्सेप्ट की बात करता है, जो कहता है कि अगर प्रिंसिपल की नेग्लिजेंस की वजह से, या फिर एक और एक्सप्रेशन है want of skill, want of skill negligence, अगर प्रिंसिपल की नेग्लिजेंस की वजह से या वांट ऑफ स्किल की वजह से अगर एजेंट को कोई भी नुकसान होता है तो ये जिम्मेदारी होती है प्रिंसिपल की कि वो एजेंट को कंपेंसेट करे। यहाँ पे इंडेमनीफाई क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि उसको चोट लगी है, उसको एग्जैक्टली उन टर्म्स में कैलकुलेट करना मुश्किल होगा, ठीक है, दैट इज द रीजन। अब ये बस हमको ध्यान रखना है इस सेक्शन को अप्लाई करते वक्त बच्चे कि प्रिंसिपल की जो जिम्मेदारी है कंपेंसेट करने की, वो इन दो शब्दों पे ही निर्भर करती है, और ये दोनों एक दूसरे के ऑल्टरनेटिव हैं, दोनों नहीं होने चाहिए, दोनों में से एक होगा तो भी चलेगा, दोनों है तो भी चलेगा, ठीक है। तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, दोनों भी हो सकते हैं। देखो नेग्लिजेंस का तो आप सभी को पता है कि क्या मतलब होता है। नेग्लिजेंस एक ऐसी स्थिति होती है जब कोई व्यक्ति कोई कार्य को करता है और इस बात की परवाह नहीं करता कि उसके कार्य के परिणाम क्या होंगे। जैसे इसका मैं एक एग्जाम्पल दूँ कि भाई प्रिंसिपल ने, अ, एजेंट को ये जिम्मेदारी दी है कि वो अपनी गाड़ी को, अ, सेल ऑफ कर रहा है उस एजेंट के थ्रू। एजेंट की दुकान है, वो पुरानी गाड़ियों को, सेकंड हैंड गाड़ियों को बेचता है, तो उसको इस काम के लिए अपॉइंट किया है। और एजेंट गाड़ी को रिसीव करने आया, प्रिंसिपल ने उसको चाबी थमा दी, पर उसको यही नहीं बताया कि इस गाड़ी के तो ब्रेक ही काम नहीं करते। वो बेचारा एजेंट ने गाड़ी निकाली और घुस गया वो कहीं पे जाके। तो this is principal's negligence. Agent को जो भी नुकसान हुआ होगा इसकी वजह से वो प्रिंसिपल कंपेंसेट करेगा। दूसरी सर्कमस्टांस होती है want of skill. Want of skill का मतलब होता है स्किल का ना होना। देखो बच्चे, जब भी कोई व्यक्ति कोई काम करता है और वो ऐसा काम होता है कि जिसकी वजह से किसी दूसरे व्यक्ति को नुकसान हो सकता है, तो कानून ये कहता है कि वो व्यक्ति वही करे जो वो करने में सक्षम है। जैसे गाड़ी उसी को सही करनी चाहिए जो गाड़ी चलाना, जो गाड़ी सही करना जानता है। कोई भी मशीन, डेंजरस मशीन उसी को ऑपरेट करनी चाहिए हु नोज अबाउट इट। अगर वो ऐसा नहीं कर रहा, अगर कोई व्यक्ति जो सक्षम नहीं है किसी चीज को करने में और वो उसको कर रहा है जिसकी वजह से तीसरे व्यक्ति को नुकसान हो रहा है, तो कानून हमारा ये कहता है कि उसी की जिम्मेदारी होगी उसको सही करने की।
तो कभी भी वांट ऑफ स्किल, कोई भी प्रिंसिपल कोई एक्ट करता है टुवर्ड्स द एजेंट जिसमें वांट ऑफ स्किल होने की वजह से एजेंट को हमारा लॉस होता है, तो उसकी कंपेंसेशन की भी जिम्मेदारी हमारे प्रिंसिपल की ही है। मानो आ, कोई घर बना रहा है प्रिंसिपल, और घर बनाने के लिए उसने एक एजेंट चुना है, एक कॉन्ट्रैक्टर चुना है, और वो जो प्रिंसिपल है वो कह रहा है कि मैंने भी आर्किटेक्चर पढ़ी है, मेरे को भी नॉलेज है, तो ऊपर वाली छत तो मैं ही डाल लूँगा, आप ये साइड वाइड के पिलर्स वगैरह का काम करो। एजेंट को लगा ठीक है, पढ़ा लिखा होगा कर लेगा, कोई बात नहीं। एक दिन बेचारा एजेंट नीचे खड़े होके काम कर रहा था, उसने छत डाल के गया था वो एक दिन पहले, हमारा प्रिंसिपल, वो छत गिर पड़ी एजेंट के सर पर या उसके मजदूरों के सर पर, उनकी डेथ हो गई या फिर जो भी हुआ। So this is the situation, want of skill, कि अगर वांट ऑफ स्किल की वजह से प्रिंसिपल के लॉस होता है एजेंट को, तो वो उसको कंपेंसेट करेगा। दिस इज सेक्शन 225, अपने आप में एक इंडिपेंडेंट सेक्शन है, ठीक है। तो कभी भी अगर सवाल आए जिसमें कंपेंसेशन शब्द का इस्तेमाल हो और जिम्मेदारी प्रिंसिपल की बन रही हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम आ जाए, सेक्शन 225 पे आपको आँखें बंद करके जंप कर जाना है, ठीक है। दैट इज द लॉजिक। आप देखो सेक्शन 226 को, सेक्शन 226 जो है वो एनफोर्समेंट की बात करता है और कॉन्सिक्वेंस की बात करता है, किसके? एजेंट के कॉन्ट्रैक्ट के। अब बच्चे ये एक ऐसा सेक्शन है जिसको मुझे पढ़ाने की जरूरत भी नहीं है आपको, क्योंकि ये बात आपको पहले से ही पता है, ये एजेंसी के कॉन्सेप्ट में ही इंप्लाइड है। क्या बोला जा रहा है कि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें एजेंट एंटर कर रहा है प्रिंसिपल के बिहाफ पर, क्योंकि एजेंट रिप्रेजेंट करता है ना प्रिंसिपल को, तो किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में एजेंट एंटर कर रहा है प्रिंसिपल के बिहाफ पर, तो उस कॉन्ट्रैक्ट और या कोई भी एक्ट कर रहा है एज ए एजेंट जिस काम के लिए उसको अपॉइंट किया गया है, तो वो जो जिम्मेदारियाँ निकल के आ रही हैं उस कॉन्ट्रैक्ट से या उन एक्ट से, उससे जो भी परिणाम निकलेंगे वो ऐसा माना जाएगा जैसे कि वो जो कॉन्ट्रैक्ट है या वो जो एक्ट्स हैं जो एजेंट ने किए हैं वो प्रिंसिपल ने खुद ही किए हों। अरे भाई, कोई भी प्रिंसिपल और एजेंट, जहाँ तक एजेंट विद इन अथॉरिटी काम कर रहा है, लॉफुली काम कर रहा है, गुड फेथ में काम कर रहा है, वो दोनों दो शरीर एक आत्मा है। जो भी कुछ एजेंट करता है वो प्रिंसिपल को बाइंड करता है। This is the basic premise of agency. तो अगर एजेंसी के अंदर रहते हुए एजेंट विद इन अथॉरिटी किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करता है वाइल रिप्रेजेंटिंग द प्रिंसिपल, तो उस थर्ड पार्टी के लिए भले ही उस पर साइन एजेंट कर रहा हो, बट लीगली ये माना जाता है कि जैसे प्रिंसिपल खुद ही साइन कर रहा हो, क्योंकि एजेंट जो साइन कर रहा है वो प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करते हुए ही कर रहा है। यहाँ पे एजेंट एक आत्मा की तरह है जिसकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। असल में ये कॉन्ट्रैक्ट उस थर्ड पार्टी और प्रिंसिपल में हो रहा है, एजेंट केवल एक जरिया है। Same same with the situation of acts. जब कोई भी कृत्य करता है, अ, हमारा agent towards the third parties, कर वो एजेंट रहा है, बट वो तो एक आत्मा है, वो एग्जिस्ट नहीं करता in the lines of law. जब तक वो अपनी अथॉरिटी के अंदर एक्ट कर रहा है, लॉफुली एक्ट कर रहा है, तो ये माना जाता है कि वो प्रिंसिपल ही कर रहा है, क्योंकि वो as a representative of principal कर रहा है। तो कल को अगर उस कॉन्ट्रैक्ट से कोई भी कॉन्सिक्वेंस निकला, कोई भी परिणाम निकला, या कुछ एक्ट से नुकसान हुए, कोई भी, कोई भी दिक्कत हुई, तो ये माना जाएगा कि थर्ड पार्टी ये कहेगी कि मैंने तो इस पर, इस प्रिंसिपल के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है, या इस प्रिंसिपल ने मेरे खिलाफ ही एक्ट किया है। तो जैसे कि उसी ने वो कॉन्ट्रैक्ट किया हो, जैसे कि उसी ने वो एक्ट किया हो, इसी तरीके से उसकी जिम्मेदारी होगी। बच्चे, agent does not exist as long as he acts within his authority. तब तक कानून मान के चलता है, बीच में कोई है ही नहीं। ऐसा मान लो कि एजेंट, प्रिंसिपल के चार हाथ हो गए हैं, दो उसने खुद लगा रखे हैं, दो उस एजेंट में लगा दिए हैं, चार पैर हो गए हैं, दो उसने खुद लगा रखे हैं, दो एजेंट में लगा दिए हैं, सेम पूरी बॉडी को आप इमेजिन कर लो, ठीक है। तो it doesn't exist, the agent does not exist. Agent picture में आता ही तब है जब वो कुछ गलत करता है, जब उसकी पर्सनल लायबिलिटी की बारी आती है, तब, उससे पहले नहीं आता, ठीक है। अब मुझे जल्दी से बताओ, सेक्शन 225 और 26 समझ में आ गए? चैट बॉक्स में यस टाइप करेंगे बच्चे। Are we clear about these two sections? ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे बच्चे। अगला जो कॉम्बिनेशन है उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं सेक्शन 227 को, सेक्शन 228 को और सेक्शन 229 को। ये जो कॉम्बिनेशन है इसमें जो कॉन्सेप्ट निकल के आ रहा है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, मजेदार है, क्योंकि यहाँ पर वही ये जो हमने डायग्राम बनाया ना अथॉरिटी वाला, ये अप्लाई होता है, क्योंकि हम बार-बार बोल रहे हैं that the agent has to act within the authority जो उसको ग्रांट की गई है एजेंसी के अंदर। अब सवाल ये है कि जब वो अपनी अथॉरिटी के बियॉन्ड जाता है तो उसके क्या परिणाम होते हैं इस प्रिंसिपल और एजेंट के संबंध पर। तो पहले तो हम इस कॉन्टेक्स्ट में समझेंगे, एक तरफ प्रिंसिपल है, एक तरफ एजेंट है, तो यहाँ पे क्या-क्या परिस्थिति बनती है उसके बारे में हमारा सेक्शन 227 और 228 है। इन दो सेक्शंस को बच्चे साथ में ही पढ़ना है और साथ में ही लिखना है, क्योंकि एक दूसरे के अपोजिट है, एक ही चीज के बारे में। तो सेक्शन 227 कहता है कि कोई भी प्रिंसिपल किस हद तक बाध्य रहेगा ऐसी स्थिति में जब उसका जो एजेंट है वो अथॉरिटी को एक्सीड करता है। तो देखो, अगर कोई भी एजेंट अपनी अथॉरिटी से बाहर जाता है तो वो जो हिस्सा है, वो जो टुकड़ा है उसके कृत्यों का, उसके एक्ट्स का, जो उसने अथॉरिटी से बाहर जाके किया है, अगर वो टुकड़ा ऐसा है जिसको अलग किया जा सकता है उस टुकड़े से जो उसने विद इन अथॉरिटी किया है, तो ऐसी परिस्थिति में जो प्रिंसिपल है उसकी ज़िम्मेदारी, उसकी बाध्यता केवल उस हिस्से तक होगी जिस हिस्से तक उसने वो काम अथॉरिटी के अंदर रहते हुए किया होगा। और वो जो हिस्सा है जो उसने अथॉरिटी के बाहर जाकर किया था उसके बारे में ना ही प्रिंसिपल की कोई ज़िम्मेदारी है, इनफैक्ट ना ही उसका कोई लेना देना है। ये माना जाएगा कि वो एजेंट ने अपने खुद बिहाफ पे, पर्सनल लायबिलिटी पे उस काम को किया। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जो एग्जाम्पल हमारे स्टैट्यूट में भी दे रखा है, मानो ये कोई व्यक्ति है, ये हमारा एजेंट है, इस एजेंट को प्रिंसिपल ने अथॉरिटी दी है कि तुम इस फलानी प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस करा लो, प्रॉपर्टी ए का इंश्योरेंस करा लो। अब ये जो व्यक्ति है जिसके पास ए, फलानी ए नंबर की प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस कराने की राइट दिया रखा है और मानो बोला है कि तुम इसका इंश्योरेंस करा लो एक करोड़ रुपए तक का, एक करोड़ रुपए तक का इंश्योरेंस ले लो ए प्रॉपर्टी के बारे में। तो this is the authority that has been given to the agent. Agent क्या कर रहा है, एजेंट ने क्या किया, ए प्रॉपर्टी पे एक करोड़ का इंश्योरेंस ले लिया प्रिंसिपल के नाम पे, और उसने बी अथॉरिटी पे भी एक पॉलिसी ले ली एक करोड़ रुपए की, एक पॉलिसी ले ली ए, ए प्रॉपर्टी पे, एक पॉलिसी ले ली बी प्रॉपर्टी। अब ए के बारे में तो उसके पास अथॉरिटी है और लिमिट के भी अंदर है, एक करोड़ तक का ही कहा गया था उस पर, पर बी के बारे में उसके पास अथॉरिटी नहीं है, तो लिमिट का तो सवाल उठता ही नहीं है। पर ये जो ट्रांजैक्शन है, ये जो स्थिति है, ये दो एक दूसरे से अलग है, इनको तोड़ा जा सकता है, अलग-अलग किया जा सकता है, क्योंकि ये जो ए प्रॉपर्टी के बारे में पॉलिसी है इंश्योरेंस की वो अलग होगी, इसका प्रीमियम अलग होगा। ये जो बी के बारे में इंश्योरेंस पॉलिसी है ये अलग होगी, इसका प्रीमियम अलग होगा।
तो हमारा ये सेक्शन कहता है कि प्रिंसिपल इसको स्वीकार करेगा और इसके बारे में बाध्य रहेगा, क्योंकि एजेंट ने इस इंश्योरेंस को उसकी अथॉरिटी के अंदर रहते हुए किया है, तो प्रिंसिपल की ज़िम्मेदारी रहेगी कि वो उसके प्रीमियम भरे। पर प्रिंसिपल की कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी इस वाले इंश्योरेंस के बारे में, जो कि अलग है और आउट ऑफ़ अथॉरिटी किया गया है। इसके प्रीमियम एजेंट को खुद से ही भरने पड़ेंगे और नहीं भरेगा तो कंपनी इसको सू करेगी। ठीक है, this is section 227। Section 227 जो ये वाला लॉजिक बताता है कि प्रिंसिपल केवल उस हद तक लायबल होगा जिस हद तक उसने अथॉरिटी दी, ये डिपेंड करता है सेपरेबिलिटी पे। सेपरेबिलिटी पे किस बात की सेपरेबिलिटी पे? वो हिस्सा जो विद इन अथॉरिटी है और वो हिस्सा जो विदाउट अथॉरिटी, उन दोनों की सेपरेटेबिलिटी पे। अगर वो दोनों अलग हो सकते हैं तो हमको सेक्शन 227 लगाना चाहिए। पर वहीं अगर ऐसा पॉसिबल नहीं है तो सेक्शन 228 पिक्चर में आता है। सेक्शन 228 कहता है कि अगर कोई भी काम एजेंट करता है और उसको करते करते अपनी अथॉरिटी से बाहर चला जाता है, पर ऐसी परिस्थिति में जाता है जहाँ पर वो जो काम है जो उसने विद इन अथॉरिटी किया है और वो जो काम है जो विदाउट अथॉरिटी किया है, उन दोनों को अलग नहीं किया जा सकता, they can not be separated. तो ऐसी स्थिति में हमारे प्रिंसिपल के पास ये अधिकार है कि वो उस पूरे ट्रांजैक्शन को जिसमें विद इन और विदाउट दोनों कंबाइंड है, उसको पूरे को रिजेक्ट कर, उसको पूरे को रिजेक्ट कर दे। जैसे फॉर एग्जाम्पल मानो ये हमारा एजेंट है, इस एजेंट को अथॉरिटी दी थी कि ये घर है मेरा, इस घर में ये ग्राउंड फ्लोर है, ये फर्स्ट फ्लोर है, ये सेकंड फ्लोर है, ये ग्राउंड है, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है। प्रिंसिपल ने इस एजेंट को अथॉरिटी दी थी कि तुम इस ग्राउंड फ्लोर के बारे में इंश्योरेंस ले लो, और इंश्योरेंस ले लेना भाई तुम पचास लाख तक का इंश्योरेंस ले लो। इस एजेंट ने क्या किया, ग्राउंड फ्लोर के बारे में इंश्योरेंस ले लिया और उसने फर्स्ट फ्लोर के बारे में भी इंश्योरेंस ले लिया, और क्योंकि ये एक ही घर का पार्ट थे, मानो सेकंड फ्लोर के बारे में भी इंश्योरेंस ले लिया और आसान हो जाएगा, क्योंकि ये पूरे एक ही घर के पार्ट थे फ्लोर्स, तो उसने तीनों का कंबाइंड एक ही पॉलिसी ली और वो एक ही पॉलिसी ले ली मानो डेढ़ करोड़ रुपए की, पचास लाख ईच फ्लोर, डेढ़ करोड़ रुपए की इंश्योरेंस पॉलिसी ले ली उसने तीनों फ्लोर्स पे on behalf of the principal.
अब यहाँ पर जहाँ तक ग्राउंड फ्लोर का सवाल है तो उसने ग्राउंड फ्लोर पे पॉलिसी ली है, उसके पास अथॉरिटी भी थी, पचास लाख की लिमिट तक की अथॉरिटी थी, हाँ पचास लाख तक की ही ली है। पर जहाँ तक बात फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर की है, इसके पास तो उसकी अथॉरिटी थी नहीं, तो लिमिट का तो सवाल उठता ही नहीं है। पर इसमें परेशानी क्या है कि वो जो हिस्सा है जो अथॉरिटी के अंदर है, मतलब ग्राउंड फ्लोर का इंश्योरेंस, और वो जो हिस्सा है जो अथॉरिटी से बाहर है, मतलब फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर का इंश्योरेंस, इन दोनों को अलग नहीं किया जा सकता because they are part of the same policy. Same policy का मतलब है इसका प्रीमियम भी एक ही बन के आएगा डेढ़ करोड़ रुपए के हिसाब से, उसको ब्रेक नहीं किया जा सकता। अगर ऐसा होता कि ग्राउंड फ्लोर की अलग पॉलिसी ली होती, फर्स्ट की अलग ली होती, सेकंड को अलग ली होती, तो ये वाली सिचुएशन आती है हमारे सामने, सेक्शन वन टू ट्वेंटी सेवन लगता। पर क्योंकि ये सेपरेबल नहीं है because it is part of the same policy, तो हमारा प्रिंसिपल के पास अधिकार है कि इस पूरे ट्रांजैक्शन को रिजेक्ट कर दे, मानने से मना कर दे। तो उसकी जिम्मेदारी इन दोनों के बारे में तो है ही नहीं, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड वालों के तो में तो है ही नहीं, उसकी कभी थी ही नहीं। पर ग्राउंड फ्लोर के बारे में जिसमें, जिसके बारे में उसने असल में अथॉरिटी दी थी, उसके बारे में भी उसकी जिम्मेदारी नहीं होगी। तो अगर विद इन और विदाउट अथॉरिटी वाले जो एक्ट्स हैं वो इनसेपरेबल हैं, तो वैसी सिचुएशन में हमारे पास प्रिंसिपल के पास अधिकार होता है to reject the entire transaction, within authority वाला भी और विदाउट अथॉरिटी वाला भी। दिस इज सेक्शन 228। ठीक है, जल्दी से बताओ चैट बॉक्स में, आर you all clear? 227, 228 समझ में आ गए? सेपरेबिलिटी इनसेपरेबिलिटी समझ में आ गई है सभी लोगों को? अब देखो हमारा अगला सेक्शन, अगला जो हमारा सेक्शन है वो है सेक्शन 229, जो कॉन्सिक्वेंसेस की बात करता है। पर मैं आपको बताऊँ, जैसे कि एक वो हमने अभी सेक्शन पढ़ा जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि जब भी एजेंट कॉन्ट्रैक्ट में एक्ट करता है, एंटर करता है या एक्ट करता है, तो ये माना जाता है कि वो प्रिंसिपल पे, प्रिंसिपल के बिहाफ पे एक्ट कर रहा है। तो by that implication it is very common, it is very logical कि हम ऐसा मान के चलते हैं उस स्थिति को कि भाई एजेंट एग्जिस्ट ही नहीं करता और प्रिंसिपल ही है वहाँ पे, क्योंकि that is the basic premise agency का।
ये जो सेक्शन 229 है, ये भी एक एजेंसी के बेसिक प्रीमाइस की, बेसिक रूल की ही बात करता है। ये बोलता है कि अगर कोई भी नोटिस दिया जाता है या कोई भी जानकारी दी जाती है या फिर प्राप्त हो जाती है खुद से किसी भी एजेंट को, और ये जो नोटिस प्राप्त हुआ या जानकारी प्राप्त हुई, ये उस दौरान हुई जब एजेंट जो है प्रिंसिपल के बिहाफ पे एक्ट कर रहा था, एजेंसी के अंदर एक्ट कर रहा था, तो ऐसी परिस्थिति में ये मान लिया जाता है कि वो नोटिस और वो जानकारी हमारे प्रिंसिपल के पास पहुँच चुकी है। मतलब अगर किसी चीज का नोटिस आपने किसी एजेंट को दे दिया तो मान लिया जाता है कि वो नोटिस प्रिंसिपल के पास पहुँच गया, या फिर किसी चीज की जानकारी हमारे एजेंट को हो गई तो ये मान लिया जाता है कि वो जानकारी प्रिंसिपल के पास बहुत पहुँच गई। बस इसकी दो कंडीशंस हैं। पहला, वो जो नोटिस एजेंट को दिया गया या फिर वो जो इंफॉर्मेशन एजेंट को प्राप्त हुई, वो नोटिस और इंफॉर्मेशन उसी चीज के बारे में होनी चाहिए जिस चीज के बारे में इस एजेंट की एजेंसी है। फर्स्ट, तो जिस बारे में एजेंट की एजेंसी है उसी से रिलेटेड होने चाहिए नोटिस और इंफॉर्मेशन। मानो जो एजेंट है वो वकील की तरह काम कर रहा है और उसे नोटिस मिल रहे हैं कोई, अ, ऐसी चीज से रिलेटेड जिसका कोई लेना देना नहीं है उस केस से जिसके बारे में वो केस लड़ रहा है। सो that notice और information must be related to that agency, पहली चीज। और दूसरी चीज, वो एज जो नोटिस और इंफॉर्मेशन प्राप्त हो रहा है उस एजेंट को, वो उसी दौरान होना चाहिए जब वो एजेंट की तरह एक्ट कर रहा है, जब वो एजेंट की तरह एक्ट कर रहा है। देखो इसको समझो, मानो ये एक व्यक्ति है, ठीक है, मानो ये एक व्यक्ति है, ये हमारा एजेंट है और मानो ये लॉयर है और ये प्रिंसिपल के बिहाफ पे ए नंबर का केस लड़ रहे हैं किसी फलाने कोर्ट में, ए नंबर का केस लड़ रहे हैं। अब इन एजेंट के पास एक नोटिस प्राप्त होता है जो इस ए केस से ही जुड़ा हुआ है, तो वो जो नोटिस है ये मान लिया जाएगा कि प्रिंसिपल तक पहुँच गया, क्योंकि ये जिम्मेदारी है एजेंट की पहुंचाना। इसी केस को लड़ते लड़ते वकील साहब को कोई किसी बात की जानकारी होती है, एविडेंस एविडेंस कराते हुए, तो ये मान लिया जाता है कि वो जानकारी प्रिंसिपल तक पहुँच गई क्योंकि इनकी जिम्मेदारी है। पर वहीं मानो इन वकील साहब के पास कोई नोटिस आता है जो ए केस से जुड़ा नहीं हुआ है, किसी बी केस से जुड़ा हुआ है। बी केस के अंदर ये वकील नहीं है, ये एजेंट नहीं है, तो ये जो नोटिस इन इन एजेंट साहब पे सर्व हुआ है, इसको प्रिज्यूम नहीं करेंगे कि वो प्रिंसिपल के पास पहुँच गया है। या फिर किसी बी केस के बारे में इन वकील साहब को कोई जानकारी प्राप्त हुई, तो ये जो जानकारी प्राप्त हुई इसको हम प्रिज्यूम नहीं कर लेंगे वो प्रिंसिपल तक पहुँच गए, क्योंकि इनकी एजेंसी ए केस के बारे में ना कि बी केस के बारे में, तो उनकी कोई ज़िम्मेदारी भी नहीं है उस नोटिस और इंफॉर्मेशन को पहुंचाना, जिसकी वजह से हम प्रिंसिपल को हम बोल भी नहीं सकते कि उसे पता होगा। सेम लॉजिक। तो ये वाली बात तो आप समझ गए, it has to be related to the agency. दूसरा है टाइम, टाइम फैक्टर। मानो इन इन साहब को वकील चुना गया था एक जनवरी 2022 को, और ये वकील रहे एक जनवरी 2023 तक, एजेंट रहे इस ए केस के बारे में। अगर इन इन साहब को कोई भी नोटिस प्राप्त हुआ 31 दिसंबर 2021 को, मतलब इस तारीख से पहले जब वो वकील बने, तो उस नोटिस को हम प्रिज्यूम नहीं कर सकते कि वो प्रिंसिपल के पास पहुँच गया। सेम विद इंफॉर्मेशन, कि कोई इंफॉर्मेशन प्राप्त हुई पहले या फिर इस तारीख के बाद में, तो वो नोटिस, वो इंफॉर्मेशन का एजेंसी से जुड़ा हुआ भी होना चाहिए और उस दौरान भी होना चाहिए जब कोई व्यक्ति एजेंट के तौर पर एक्ट कर रहा। Once both of these requirements are satisfied, ये सेक्शन 229 का प्रिंसिपल अप्लाई हो जाता है और हर वो इंफॉर्मेशन और हर वो नोटिस प्रिज्यूम कर लिया जाता है कि वो प्रिंसिपल के पास पहुँच गया था। ठीक है, सेक्शन 229 क्लियर होना चाहिए। नाउ कमिंग टू सेक्शन 230। अब 230 पढ़ाऊँगा, फिर मैं पाँच मिनट का ब्रेक लूँगा, ठीक है। अब देखो सेक्शन 230 क्या कहता है। सेक्शन 230 भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल की बात कर रहा है एजेंसी के ही कॉन्सेप्ट के। वो कह रहा है कि कोई भी जो एजेंट है, कोई भी जो एजेंट है वो खुद से, खुद अपने पर्सनल लेवल पे किसी भी ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को जिसको उसने एज ए एजेंट एंटर किया है किसी थर्ड पार्टी के साथ, उसको वो एनफोर्स नहीं करा सकता।
ना ही कभी वो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट के अंदर खुद पर्सनली लायबल हो सकता है। क्योंकि मैंने बोला कि जब तक agent with in authority act कर रहा है वो एग्जिस्ट करता ही नहीं है। तो यही मान लो कि प्रिंसिपल का ही एक और शरीर है। तो जैसे इसका एग्जाम्पल मैं आपको देके बताता हूँ बच्चे, ये हमारा एक एजेंट है और इस एजेंट ने, ये हमारा कौन है, एजेंट, और इस एजेंट ने इस थर्ड पार्टी से, ये प्रिंसिपल नहीं है बच्चे, थर्ड पार्टी, कोई बाहर का बंदा है, थर्ड पार्टी से, इस थर्ड पार्टी से कोई कॉन्ट्रैक्ट किया। और ये एजेंट तो आप सभी को पता है कि यहाँ पे कोई प्रिंसिपल बैठा होगा, उसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा। ये दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट किया एक दूसरे के साथ, इसने हस्ताक्षर करे, इसने हस्ताक्षर करे, पर इसने जो हस्ताक्षर करे वो तो रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में किया है। कल को मान लो इस कॉन्ट्रैक्ट में जो भी कुछ लिखा हुआ है उसको ये पार्टी पूरा ना करे, मतलब अपनी कॉन्ट्रैक्चुअल लायबिलिटी को पूरा ना करे, तो अब इसके खिलाफ केस फाइल करना पड़ेगा ना। तो ये इसके खिलाफ जो केस फाइल करने की पावर है वो इस एजेंट के पास नहीं है, वो इस प्रिंसिपल के पास है। तो प्रिंसिपल केस फाइल कर सकता है उस थर्ड पार्टी के खिलाफ, ना कि एजेंट, क्योंकि वो जो कॉन्ट्रैक्ट है वो उस प्रिंसिपल के साथ है, ना कि एजेंट के साथ। ये जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, जो दिख रहा है ऐसा, पर असल में वो ऐसा है। ये जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है ये इन दो लोगों में हो रहा है, ना कि इन दो लोगों में। लग रहा है वो ऐसा। तो कल को ये गड़बड़ करेगा तो ये केस फाइल करेगा। इन दोनों के बीच में प्रिविटी है। ऐसे ही वाइस वर्सा कर दो कि कल को अगर ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं किया गया तो ये जो व्यक्ति है वो इसके खिलाफ केस नहीं फाइल करेगा, एजेंट के खिलाफ केस नहीं फाइल करेगा, वो केस फाइल करेगा प्रिंसिपल के खिलाफ जिसके साथ उसका कॉन्ट्रैक्ट है, क्योंकि ये है कॉन्ट्रैक्ट इज दिस। ठीक है, so this is the basic principle liability के बारे में जो किसी कॉन्ट्रैक्ट से अराइज होता है जिसको किसी एजेंट ने एंटर किया है on behalf of the principal. ठीक है, पर तीन परिस्थितियाँ ऐसी हैं, तीन सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पे ये जो मैंने अभी आपको बात बताई सूड और बी सूड वाली, वो अप्लाई नहीं होंगी।
देखो वैसे तो this is the general rule जो मैंने आपको बताया, पर जो एजेंसी का कॉन्ट्रैक्ट है जिसके तहत एजेंट रिप्रेजेंट कर रहा है थर्ड पार्टी को, और रिप्रेजेंट करते करते जब वो थर्ड पार्टी के साथ किसी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहा है, अगर उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कोई भी ऐसा प्रोविजन है जिसमें उस एजेंट को पर्सनली लायबल किया गया है, तो वैसी परिस्थिति में ऐसे क्लॉज के बारे में तो उस कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स किया जा सकेगा उस एजेंट के भी खिलाफ। मानो नॉर्मल सा कोई कॉन्ट्रैक्ट है, बेसिक सा कॉन्ट्रैक्ट है, इसमें कोई भी ऐसा क्लॉज नहीं है, और एजेंट जो है प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट कर रहा है और थर्ड पार्टी अपने आप को, और इस कॉन्ट्रैक्ट में गड़बड़ हो जाए तो यही रूल लगेगा जो मैंने आपको बताया कि थर्ड पार्टी इसके खिलाफ केस फाइल करेगी, ये थर्ड पार्टी के खिलाफ। पर मानो इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऐसा कोई प्रोविजन हो, ऐसा कोई टर्म हो, ऐसा कोई क्लॉज हो जिसमें लिखा हो स्पेसिफिकली कि इस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में एजेंट की भी पर्सनल लायबिलिटी बनेगी। ऐसा कब हो सकता है कि हो सकता है कि एजेंट इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एजेंट का खुद, खुद का भी कुछ कोई पर्सनल इंटरेस्ट हो। जैसे कोई एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिस प्रॉपर्टी में 80% हिस्सा इस प्रिंसिपल का है और 20% हिस्सा इस एजेंट का है, और इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इसी प्रॉपर्टी को बेचा जा रहा है। तो ये जो बंदा है इस 80% के बारे में तो एज ए एजेंट एक्ट कर रहा है, पर इस 20% के बारे में एज ए मालिक एक्ट कर रहा है। तो ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जहाँ पर किसी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर उसकी पर्सनल लायबिलिटी निकल के आ सकती है, एटलीस्ट इस 20% के बारे में, तो उसकी वजह से वो इंपैक्टेड नहीं होगी। तो अगर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऐसा कोई टर्म है जिसके थ्रू एजेंट को लायबल किया गया है पर्सनली इन दैट कॉन्ट्रैक्ट, तो उसको एनफोर्स किया जा सकेगा और एजेंट भी दूसरे को सू कर सकेगा। तो अगर उसका खुद का पिक्चर में आ रहा है वो तो, तो ये तो तब होगा जब कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऐसा लिखा होगा, जब कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एजेंट को उसकी पर्सनल कैपेसिटी में लायबल बनाया गया होगा। पर उसके अलावा तीन ये परिस्थितियाँ हैं जहाँ पे हम मान के चल सकते हैं कि एजेंट पर्सनली लायबल होगा। पर्सनली लायबल गलत शब्द है, एजेंट के खिलाफ केस फाइल किया जा सकेगा या एजेंट केस फाइल कर सकेगा उस थर्ड पार्टी के खिलाफ। ऐसा कब होगा? ये जो एजेंट है ये एक्ट कर रहा है ऐसे प्रिंसिपल के बिहाफ पे जो बाहर रहता है, जो देश से बाहर रहता है। तो अगर ये जो प्रिंसिपल है, अब ये सबको हटा दो, अगर ये जो प्रिंसिपल है जिसके बिहाफ पे ये एजेंट एक्ट कर रहा है, मानो ये प्रिंसिपल बिजनेस करता है यूनाइटेड स्टेट्स में, यूएस में, और ये बंदा इंडिया में एज ए एजेंट काम कर रहा है, तो ये एक ऐसी परिस्थिति है जहाँ पर बाय इंप्लीकेशन, भले ही कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हो या ना लिखा हो, एजेंट के पास अथॉरिटी होगी इस थर्ड पार्टी को सू करने की अगर गड़बड़ हुई, और इस थर्ड पार्टी के पास अथॉरिटी होगी इस एजेंट को सू करने की अगर गड़बड़ हुई।
ठीक है, पहली सिचुएशन कौन सी कि जो प्रिंसिपल है वो अब्रॉड रिसाइड करता है, देश से बाहर है। ऑब्वियसली इसको मजबूर नहीं करेंगे ना कि वो अमेरिका जाके केस फाइल करें या उसको बुलाए, दिक्कत हो जाएगी। और इसके लिए भी अगर इसको केस फाइल करना होगा तो इसके लिए भी दिक्कत होगी कि वो केस फाइल करने इंडिया आए। तो फॉर दैट रीजन अब्रॉड वाली स्थिति में ये परमिशन दी गई है, ये मान के चलते हैं, भले ही लिखा नहीं है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। एक ये दूसरी परिस्थिति है, इसकी हम चर्चा करेंगे अभी, अ, 231 ऑनवर्ड्स, 231 से लेकर दो सौ अड़तीस अड़तीस तक। अगर कोई एजेंट है जो डिस्क्लोज नहीं करता अपने प्रिंसिपल का नाम, ये बच्चे बड़ी टिपिकल सी सिचुएशन होती है। अभी बस हल्का सा मैं ओवरव्यू दूँगा कि आप उसको कोशिश करो अगर समझ पाते हो तो। देखो बच्चे, बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को। एजेंसी इन दोनों के बीच में है, ये प्रिंसिपल है, ये एजेंट है, सही बात है, दोनों के बीच में एजेंसी है। ये बात इन दोनों को पता है क्योंकि इन दोनों ने ये एजेंसी बताई, बनाई है। पर कोई जो बाहर का बंदा है, कोई तीसरा व्यक्ति है जिसके साथ ये एजेंट डील करेगा, इसको कैसे पता चलेगा कि ये जो बंदा है जिसके साथ मैं कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ वो एक एजेंट है या प्रिंसिपल है? मतलब एक ऐसा व्यक्ति है जो किसी और को रिप्रेजेंट कर रहा है या अपने खुद के बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, इसको कैसे पता चलेगा? इसको पता चलेगा या तो इसके थ्रू या इसके थ्रू। ज्यादातर चांसेस में इसके थ्रू पता चलेगा क्योंकि यही डायरेक्टली डील कर रहा है उस थर्ड पार्टी के साथ। तो इसकी जो इंफॉर्मेशन है वो डिपेंड करती है इसके बताने पर, इसके डिस्क्लोजर पर कि ये एक्चुअल में अपने बिहाफ पे एक्ट नहीं कर रहा है बल्कि, अ, एज ए रिप्रेजेंटेटिव एक्ट कर रहा है किसी थर्ड पार्टी के लिए, मतलब किसी प्रिंसिपल के लिए। तो कभी ऐसा हो जाए कि कोई भी व्यक्ति है तो वो एजेंट, इन रियलिटी वो एजेंट है, पर वो किसी थर्ड पार्टी को बताए ही ना कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होते वक्त कि असल में वो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में नहीं, रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर कर रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में कल को अगर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर परेशानी हुई तो ये एजेंट केस फाइल कर सकेगा उस थर्ड पार्टी के खिलाफ, क्योंकि उसने तो कभी बताया ही नहीं। और ऐसे ही वो थर्ड पार्टी इस एजेंट के खिलाफ केस फाइल कर सकेगी क्योंकि इसको तो पता ही नहीं कि वो रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में एक्ट कर रहा था। उसके साथ तो धोखा हो जाएगा ना वरना, क्योंकि ये तो यही सोच के चल रहा था कि यही है जो अपने बिहाफ पे एक्ट कर रहा है। तो अगर कोई भी एजेंट डिस्क्लोज नहीं करता है अपने प्रिंसिपल के बारे में, मतलब अपनी रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी डिस्क्लोज नहीं करता है, तो वहाँ पर जहाँ तक ये सू और बी सूड वाली सिचुएशन है वो इन दोनों में क्रिएट हो जाती है। ये इसके खिलाफ कर सकता है, वो इसके खिलाफ कर सकता है। तो ये कौन सी सिचुएशन होती है बच्चे? नॉन डिस्क्लोजर।
Non disclosure of representative capacity दूसरी सिचुएशन। पहली कौन सी थी? एब्रॉड वाली। Now coming to the last one, तीसरी स्थिति भी दूसरे से जुड़ी हुई है कि जो प्रिंसिपल है उसके बारे में डिस्क्लोजर तो कर दिया है पर प्रिंसिपल पे केस फाइल नहीं किया जा सकता। अब ऐसी परिस्थिति कब हो सकती है? मतलब एक ऐसी सिचुएशन कि जहाँ पर थर्ड पार्टी को पता है कि ये जो एजेंट है वो अपने बिहाफ पे नहीं रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में एक्ट कर रहा है कि और प्रिंसिपल बंदा है, पर स्थिति ऐसी है कि उस प्रिंसिपल के खिलाफ केस फाइल नहीं किया जा सकता, केस फाइल नहीं किया जा सकता। तो ऐसी सिचुएशंस, ऐसी परिस्थिति में भी वो जो थर्ड पार्टी है वो एजेंट के खिलाफ केस फाइल कर सकेगी और वो जो एजेंट है उस थर्ड पार्टी के खिलाफ केस फाइल कर सकेगा। तो पहला, एब्रॉड होने की स्थिति में, प्रिंसिपल के एब्रॉड होने की स्थिति में, दूसरा नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति में, तीसरा अनेबिलिटी की स्थिति में, कि मतलब डिस्क्लोज तो किया गया है बट केस फाइल नहीं हो सकता फॉर what ever reason. उसके भी हम एग्जांपल्स देखेंगे आगे, इसी के बारे में चर्चा होगी। पर these are the three basic grounds जब हम किसी एजेंट को, भले ही वो रिप्रेजेंटेटिव कैटेगरी में, कैपेसिटी में एक्ट कर रहा था, कि वो केस फाइल कर सकता है थर्ड पार्टी के खिलाफ, या फिर थर्ड पार्टी उस एजेंट के खिलाफ केस फाइल कर सकती है। ठीक है, क्लियर है बच्चे? सेक्शन 230 आप सभी लोगों को समझ में आ गया है? क्लियर? जल्दी से बताएँगे चैट बॉक्स में बच्चे सभी लोग, are you all clear so far? अभी तक जो भी कुछ मैंने पढ़ाया है, जो भी कुछ समझाया है, सारी चीजें समझ में आई हैं, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, सब बढ़िया। हाँ, सेक्शन 30 का एक बार ओवरव्यू आप इतना सा सिंपल से समझो कि कोई भी जो एजेंसी का बेसिक प्रीमाइस क्या होता है कि कोई भी एजेंट प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, एजेंट की अपनी कोई आइडेंटिटी नहीं है। तो ऑब्वियसली तो जो भी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करता है एजेंट प्रिंसिपल के बिहाफ में, असल में वो कॉन्ट्रैक्ट प्रिंसिपल और उस थर्ड पार्टी के बीच में होता है, और जिन दो लोगों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है वही तो एक दूसरे के खिलाफ केस फाइल करते हैं। बस इसके बारे में कुछ एक्सेप्शंस दिए हुए हैं कि ऐसा कब कब नहीं होगा, कब कब एजेंट के खिलाफ केस फाइल हो सकेगा और कब कब एजेंट थर्ड पार्टी के खिलाफ केस फाइल कर सकेगा। या तो कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा लिखा हो, या फिर प्रिंसिपल अब्रॉड हो, या फिर नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति हो, या फिर अनेबिलिटी की स्थिति हो। बस देखो कंक्लूड करने में आए तो एक लाइन में हो गया, ठीक है, समझ में आ जाना चाहिए। चलो तो बच्चे अभी तक हमने कितना एजेंडा खत्म कर लिया है? We have covered from section 222 up till section 230। मैंने सोचा नहीं था कि इतना टाइम लग जाएगा, बट आपको समझाते समझाते वो अथॉरिटी समझाने में बहुत टाइम लग गया। अब मुझे ये बताओ आप सभी लोग, क्या आप चाहते हो, आर यू ओके कि मैं आपका हाफ एन आवर और ले लूं?
आप मेंटली ठीक हो, प्रिपेयर्ड हो, पूरा दो घंटा हो जाएगा सात बजे तक, झेल लोगे, देख लोगे ना? ठीक है, चलो ठीक है, बहुत बढ़िया। तो हम, मैं अभी यहाँ पे पाँच मिनट का ब्रेक ले रहा हूँ, आप लोग भी पाँच मिनट पानी वानी पी लो, रिलैक्स कर लो, पाँच मिनट बाद आएँगे। अभी देखो एटीन सेवनटीन हो रहे हैं, I come back eighteen twenty five, मतलब छह पच्चीस पे हम सभी लोग वापस आएँगे। एक भी नंबर मुझे कम नहीं चाहिए पार्टिसिपेंट लिस्ट में। जाओ रिलैक्स करके आओ और फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? सात बजे तक खत्म हो जाएगा, कोशिश करूँगा और जल्दी हो जाए, ठीक है? चलो बाय बाय। चलो दोस्तों तैयार, ऑल गुड, ऑलरेडी वाई टाइप करेंगे बच्चे फटाफट से चैट बॉक्स में, शुरू करें। चलो ठीक है, अब आ जाओ सेक्शन 231 पे। फ्रॉम दिस सेक्शन ऑनवर्ड्स हम लोग वही जो हमने अभी सेक्शन 230 के अंदर पढ़ा ना, लास्ट के जो कंपोनेंट्स पढ़े, डिस्क्लोजर वाली बात, उसी को समझेंगे। बच्चे ये बहुत एसेंशियल कॉन्सेप्ट है एजेंसी का, क्योंकि देखो एजेंसी का जो रिलेशनशिप है वो दो लोगों के बीच में है, बाहर की दुनिया का उसके कोई लेना देना नहीं है। मैं प्रिंसिपल हूं, तू एजेंट है, हम दोनों ने आपस में एक कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट किया, so it is a relationship between us. But अगर हमारे रिलेशनशिप की वजह से दूसरे लोगों पे इंपैक्ट पड़ने वाला है तो इट इज वेरी एसेंशियल कि उनको पता होना चाहिए हमारे रिलेशनशिप के बारे में, कम से कम हमारी कैपेसिटी के बारे में पता होना चाहिए कि किस कैपेसिटी में हम लोग डील कर रहे हैं। यही जो बात निकल के आ रही है ना, यही जो मैं बोल रहा हूं आपको, यही एसेंस है इन सेक्शंस का जिनको अब हम पढ़ने वाले हैं। तो देखो बच्चे, जो हमारा नेक्स्ट सेक्शन है वो है सेक्शन 231। वो ऐसी स्थिति के बारे में बात करता है जहाँ पर एजेंट ने डिस्क्लोजर नहीं किया है, डिस्क्लोजर नहीं किया है। तो देखना, अगर कोई भी एजेंट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर करता है किसी थर्ड पार्टी के साथ, जिस थर्ड पार्टी को ना ही जानकारी है और ना ही कोई शक करने की वजह है कि वो जो व्यक्ति है जिसके साथ वो डील कर रहा है असल में वो एक एजेंट है, अपनी पर्सनल कैपेसिटी पे एक्ट नहीं कर रहा है बल्कि वो एजेंट है।
तो ऐसी सिचुएशन में उस एजेंट के जो प्रिंसिपल साहब हैं, बहुत ध्यान से सुनना, वो जो प्रिंसिपल है वो उस कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस को रिक्वायर कर सकते हैं। प्रिंसिपल के पास ये राइट होता है। और इसी तरीके से वो जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी है, वो जो थर्ड पार्टी है, उसके पास भी सेम अधिकार है जो अधिकार उसके पास होते किसी एजेंट व्यक्ति के खिलाफ। जो एजेंट था जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट किए उन्होंने, उस व्यक्ति के खिलाफ उनके जो अधिकार थे वही अधिकार उस प्रिंसिपल के खिलाफ भी रहेंगे। ठीक है, पहले इस बात को समझ लो, फिर अगला पॉइंट बताऊँगा। देखो, मानो बच्चे ये हमारा एजेंट है और ये सारी ड्राइंग बना लिया करो, कल को काम आएँगी आपके दिमाग में ना, ड्राइंग ज्यादा छपती है वर्ड से। तो ये है बच्चे हमारा कौन, एजेंट, और ये है हमारी थर्ड पार्टी, आउटसाइडर बंदा है, और इन दोनों ने आपस में कॉन्ट्रैक्ट किया है। और जब इन्होंने ये आपस में कॉन्ट्रैक्ट किया है, इस दौरान हमारा ये जो थर्ड पार्टी है इसको ना ही नॉलेज है, क्राइटेरियाज बड़े इंपॉर्टेंट है जाना, ना ही नॉलेज है और ना ही रीजन टू बिलीव है, रीजन टू सस्पेक्ट है, मतलब शक करने की वजह है कि ये जो व्यक्ति है जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है वो एक एजेंट है। इसे लग रहा है कि ये व्यक्ति अपने बिहाफ पे एक्ट कर रहा है, अपनी पर्सनल कैपेसिटी में एक्ट कर रहा है। असल में ये व्यक्ति एजेंट है इस प्रिंसिपल का। ये कौन है? प्रिंसिपल। बहुत ध्यान से समझना, शुरू में आपको अटपटा लगेगा कानून, पर आप धीरे-धीरे उसका लॉजिक समझ जाओगे। अब हमारा ये जो सेक्शन का पहला भाग है 231 का जो फर्स्ट पार्ट है, वो ये कहता है कि डिस्पाइट दिस सिचुएशन, जहाँ पे हम देख रहे हैं कि उस थर्ड पार्टी को ना ही जानकारी है ना ही रीजन टू सस्पेक्ट है, डिस्पाइट दिस सिचुएशन हमारे प्रिंस, अब कल को ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ, अब ये जो थर्ड पार्टी है ये बदमाशी दे रही है, अब ये जो थर्ड पार्टी है वो बदमाशी दे रही है, इस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा नहीं कर रही। तो ऐसी सिचुएशन में, ऐसी परिस्थिति में हमने सेक्शन 230 के अंदर क्या पढ़ा था कि अगर डिस्क्लोजर नहीं हुआ है तो एजेंट थर्ड पार्टी को सू कर सकता है और थर्ड पार्टी एजेंट को सू कर सकती है, यही तो पढ़ा था। 231 में इसी में एक एडिशन कर दिया गया है कि मानो कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ और थर्ड पार्टी बदमाशी कर रही है, उस थर्ड पार्टी को पूरा नहीं कर रही उसको, तो 230 के अंदर एजेंट तो एक्शन ले ही सकता है उस थर्ड पार्टी के खिलाफ, पर वो जो प्रिंसिपल है जिसके बिहाफ पे एजेंट एक्ट कर रहा था, जब उसने वो कॉन्ट्रैक्ट किया था थर्ड पार्टी के साथ, इस बात के बावजूद कि उसे पता नहीं था थर्ड पार्टी को, पर असल में तो एजेंसी थी ही ना। तो ये जो प्रिंसिपल है ये भी मजबूर कर सकेगा इस थर्ड पार्टी को इस कॉन्ट्रैक्ट को, टर्म्स को पूरा करने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति में केवल और केवल एजेंट ही केस फाइल कर सकता है उस थर्ड पार्टी के खिलाफ। Even the principal can do that और फोर्स कर सकता है थर्ड पार्टी को अपना कॉन्ट्रैक्ट पूरा करने के लिए। And by the same logic वो जो थर्ड पार्टी है, भले ही उसको उस समय पे जब उसने उस कॉन्ट्रैक्ट को किया उसे ये जानकारी नहीं थी कि जिसके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है असल में वो एजेंट है, फिर भी अगर कल को उसे पता चलता है और ये वाली जो साइड है वो कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने में बदमाशी करती है, तो हमारी ये थर्ड पार्टी भी इस प्रिंसिपल को मजबूर कर सकेगी अपनी कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने के लिए। अब दोनों का लॉजिक समझते हैं बारी-बारी से। पहला लॉजिक कि हम प्रिंसिपल को राइट क्यों दे रहे हैं थर्ड पार्टी के खिलाफ जाने का, जब थर्ड पार्टी को नहीं पता उसके बारे में। 230 ने कह दिया ना एजेंट एक्शन लेगा, तो हम क्यों प्रिंसिपल को यह राइट दे रहे हैं? देखो बच्चे, एजेंट को तो कुछ पड़ी नहीं है, एजेंट ने तो प्रिंसिपल के बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, क्योंकि इन दोनों में आपस में एक दूसरे के खिलाफ तो एजेंसी है, तो इसके कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से बंधा कौन? ये प्रिंसिपल। जिम्मेदारी किसकी? प्रिंसिपल की। तो जो भी कोई फायदा भी होना होगा वो भी प्रिंसिपल का ही होना होगा। तो एजेंट की अपनी तो कुछ पड़ी नहीं है उसको। 230 ने अधिकार किसको दिया है? एजेंट को। तो मानो डेस्पाइट दी फैक्ट कि थर्ड पार्टी उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा नहीं कर रही है, एजेंट बदमाशी देने लगे, एजेंट एक्शन ना ले थर्ड पार्टी के खिलाफ, ऐसा पॉसिबल है ना, क्योंकि उसका खुद का तो कुछ स्टेक पे है नहीं। दैट इज द रीजन कि हमने प्रिंसिपल को ये राइट दिया है, इस बात के बावजूद कि ऐसी स्थिति थी, डिस्क्लोजर नहीं किया गया था। फिर सवाल उठता है कि हम फिर ये थर्ड पार्टी को राइट क्यों दे रहे हैं प्रिंसिपल के खिलाफ जाने का, जब उसे पता ही नहीं था कि कोई प्रिंसिपल भी है। उसका लॉजिक ये है, अगेन द सेम सिचुएशन, कि आप मानो इस साइड से बदमाशी हो रही है, तो एजेंट तो बेचारा एक मामूली सा रिप्रेजेंटेटिव है, उसके हाथ में तो होगा भी नहीं कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना। अगर उसके खिलाफ केस फाइल कर भी देती है थर्ड पार्टी, तो वो अपने बिहाफ पे कर क्या लेगा, उसके हाथ में तो है नहीं, क्योंकि उसने वो कॉन्ट्रैक्ट प्रिंसिपल के बिहाफ पे किया है तो उसको पूरा भी प्रिंसिपल ही कर सकता है।
तो ऐसी सिचुएशन में थर्ड पार्टी को इफेक्टिव रेमेडी देने के लिए, जिससे वो अपने कॉन्ट्रैक्ट को सही मायने में पूरा करवा सके और ऐसे व्यक्ति से जिसके पास सच में सक्षमता है उसको पूरा करने की, यह अधिकार दिया गया थर्ड पार्टी। तो फॉर प्रैक्टिकल रीजंस एक तरीके की प्रिविटी क्रिएट की जा रही है between the third parties and the principal, despite the fact कि वो एक सिचुएशन नॉन डिस्क्लोजर की थी। देखो नॉर्मली भी तो यही होता था, अगर इसको सब कुछ पता होता कि ये एजेंट है तब भी तो यही होता कि ये इसके खिलाफ केस फाइल करता, ये इसके खिलाफ फाइल करता। नॉन डिस्क्लोजर में भी यही हो रहा है, तो फर्क क्या है? कुछ नहीं, फर्क बस सेक्शन 230 का है जिसको हमने अभी पहले पढ़ा था। क्योंकि नॉर्मल परिस्थितियों में जब फुल डिस्क्लोजर है तो प्रिंसिपल के पास राइट होता था थर्ड पार्टी के खिलाफ केस फाइल करने का, थर्ड पार्टी के पास राइट होता था प्रिंसिपल के खिलाफ केस फाइल करने का, एजेंट पिक्चर में नहीं आता था। पर अगर नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति है तो 231 के हिसाब से थर्ड पार्टी प्रिंसिपल के खिलाफ फाइल कर सकती है, प्रिंसिपल थर्ड पार्टी के खिलाफ फाइल, फाइल कर सकता है। एडिशन क्या है? सेक्शन 230, जिसके अनुसार एजेंट थर्ड पार्टी पे कर सकता है और थर्ड पार्टी एजेंट पे कर सकती है, नॉन डिस्क्लोजर की सिचुएशन। तो इस कानून में कोई भी बदलाव आता है नॉन डिस्क्लोजर की सिचुएशन से, वो आता है 230 की वजह से, ना कि 231 की वजह से। इनफैक्ट 231 तो दोनों सिचुएशंस को बिल्कुल समान कर देता है, दोनों को एक दूसरे के खिलाफ राइट्स दे देता है, इस बात के बावजूद कि डिस्क्लोजर नहीं था, नॉलेज नहीं थी, रीजन टू सस्पेक्ट नहीं था। ठीक है, फिर इसी का एक दूसरा पॉइंट है कि अगर मानो कॉन्ट्रैक्ट हो ही रहा था, कॉन्ट्रैक्ट पूरा होने से पहले प्रिंसिपल अपनी तरफ से एफर्ट लेके उस थर्ड पार्टी तक ये बात पहुँचा दे कि असल में वो जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है वो उसका एजेंट है, वो अपने बिहाफ पे एक्ट नहीं कर रहा है, वो उसका एजेंट है। मतलब जो सच्चाई है वो प्रिंसिपल थर्ड पार्टी तक पहुँचा दे, एजेंट नहीं पहुँचा रहा, वो प्रिंसिपल पहुँचा रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में वो जो थर्ड पार्टी है वो मना कर सकती है उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने से, अगर वो ये दिखा पाती है कि अगर उसको पता होता पहले से कि ये व्यक्ति प्रिंसिपल है जिसके बिहाफ पे ये व्यक्ति एजेंट के तौर पे काम कर रहा है, तो वो कभी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करता ही नहीं।
या फिर उसे ये पता होता कि जिसके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है वो एक मामूली सा एजेंट है ना कि प्रिंसिपल, तो वो कभी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट करता ही नहीं। अगर वो इन दोनों में से कोई भी रिक्वायरमेंट को सेटिस्फाई कर पा रहा है, दिखा पा रहा है, तो हमारे इस थर्ड पार्टी के पास राइट होता है कि वो उस कॉन्ट्रैक्ट से पीछे हट जाए। तो कहने का मतलब है अगर नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति में अगर प्रिंसिपल डिस्क्लोज कर दे उस कॉन्ट्रैक्ट का पूरा होने से पहले, तो ऐसी सिचुएशन में उस थर्ड पार्टी के पास राइट होता है कि वो उस कॉन्ट्रैक्ट से पीछे हट जाए। बस उसको इन दोनों में से कोई एक चीज सेटिस्फाई करनी पड़ेगी। यहाँ तो उसको ये दिखाना पड़ेगा कि अगर उसको शुरू से पता होता कि ये प्रिंसिपल के बिहाफ पे ये बंदा एजेंट की तरह एक्ट कर रहा है, तो वो कभी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर ही नहीं करता। ऐसा हो सकता है कि प्रिंसिपल की रेपुटेशन खराब हो, हो सकता है उन दोनों के आपस में रिलेशन खराब हो, so that is the reason. ऐसी सिचुएशन आ सकती है कि वो ऐसे प्रिंसिपल के साथ कभी बिजनेस ही नहीं करना चाहता था। या फिर अगर उसको शुरू से पता होता, एक ऐसी सिचुएशन होती जहाँ पे वो शुरू से प्रिज्यूम कर सकता था कि ये जो व्यक्ति है वो अपने बिहाफ पे काम कर रहा है, तो अगर वो यहाँ पे ये सेटिस्फाई कर सा-, करता है कि उसे अगर शुरू से पता रहा होता कि एक मामूली सा एजेंट है ना कि प्रिंसिपल, तो ऐसी सिचुएशन में भी, ऐसी सर्कमस्टांस में भी वो मना कर सकता है कि मैं कॉन्ट्रैक्ट को पूरा नहीं करूँगा, क्योंकि मैं कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूँ एक ऐसे बंदे से जो एजेंट ना हो बल्कि अपने आप में प्रिंसिपल। ये दो सर्कमस्टांसेस में कोई भी जो है हमारा वो बंदा थर्ड पार्टी वो अपनी कदमों को वापस ले सकता है। तो 232 को 231 को बच्चे दो लाइनों में कंक्लूड करूँ तो सिंपल सी बात यह है कि नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति के बावजूद कोई भी प्रिंसिपल थर्ड पार्टी को मजबूर कर सकता है कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने के लिए। In the same manner third party मजबूर कर सकती है प्रिंसिपल को कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने के लिए। एंड अगर कॉन्ट्रैक्ट का पूरा होने से पहले प्रिंसिपल डिस्क्लोज कर देता है about the right state of facts की वो जो व्यक्ति जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रही है थर्ड पार्टी वो एक एजेंट है और उसका एजेंट है, तो वो थर्ड पार्टी उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने से मना कर सकती है अगर वो ये दिखा पाए कि अगर उसे शुरू से पता होता कि वो प्रिंसिपल है तो वो करता नहीं कॉन्ट्रैक्ट, या उसे शुरू से पता होता कि जिसके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है वो एक एजेंट है तो वो करता ही नहीं कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, so this is the circumstance of section 231। अब देखो बच्चे हमारा अगला सेक्शन है सेक्शन 232। यहाँ पे बात किसकी होगी? परफॉर्मेंस की होगी। यहाँ पे भी ओवरलैप होगा, बहुत ध्यान से सुनना बच्चे। जहाँ पे एक आदमी कॉन्ट्रैक्ट करता है दूसरे आदमी के साथ और कॉन्ट्रैक्ट करते वक्त ना ही उसे पता, सेम है बच्चे, सेम है, ध्यान से देखना, ना ही उसके पास कोई भी शक करने की वजह है कि जिसके साथ वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है असल में वो एक एजेंट है, तो ऐसी सिचुएशन में जो प्रिंसिपल है, अगर वो 231 का इस्तेमाल करता है और वो उस थर्ड पार्टी को बोलता है कि आप अपना कॉन्ट्रैक्ट पूरा करो, क्योंकि उसके पास राइट है ना, तो ऐसी सिचुएशन में ये जो प्रिंसिपल का अधिकार होगा फोर्स करने का उस थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट पूरा करने के लिए, वो सब्जेक्ट होगा उन राइट्स और एब्लिगेशंस का जो राइट्स और ऑब्लिगेशंस उस एजेंट और थर्ड पार्टी के बीच में एग्जिस्ट करती हैं। ठीक है, तो जो राइट्स और ऑब्लिगेशंस उस थर्ड पार्टी में जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और उस एजेंट में जिसने कॉन्ट्रैक्ट किया है, उन दोनों के बीच में जो राइट्स और ऑब्लिगेशंस है उसके सब्जेक्ट रहेगी हमारे प्रिंसिपल का ये अधिकार जो फोर्स करने वाला है। देखो मानो यही वाली सिचुएशन है, अब ये जो थर्ड पार्टी है इसने एजेंट के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, उसको प्रिंसिपल के बारे में पता नहीं है। अब ये थर्ड पार्टी बदमाशी दे रही है तो हमें पता है कि प्रिंसिपल थर्ड पार्टी को मजबूर कर सकता है कि वो अपने कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करे, तो ये राइट है उसके पास, हमारे प्रिंसिपल के पास ये राइट है 231 के अंदर। पर this right is subject to the rights and liabilities जो एजेंट और इस थर्ड पार्टी के बीच में है। मानो इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर इस थर्ड पार्टी को, हमारे इस एजेंट को हजार रुपए देने थे, हजार रुपए की लायबिलिटी बनती थी, थर्ड पार्टी को हजार रुपए देने थे एजेंट को इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत, जो कॉन्ट्रैक्ट इस एजेंट ने प्रिंसिपल के बिहाफ पे किया है। तो ऐसा बोल सकते हैं कि प्रिंसिपल को हजार रुपए मिलने थे इस थर्ड पार्टी से, और मानो ये थर्ड पार्टी हजार रुपए नहीं दे रही थी तो प्रिंसिपल कहता कि कॉन्ट्रैक्ट के तहत आपकी जिम्मेदारी है, आप हजार रुपए दो। पर मानो इसी सर्कमस्टांस में इस कॉन्ट्रैक्ट से पहले हो सकता है कि कभी एजेंट ने इस थर्ड पार्टी से पाँच सौ रुपए पहले उधार लिए हों, एजेंट ने, प्रिंसिपल नहीं, एजेंट ने, हो सकता है अपनी पर्सनल कैपेसिटी में लियो, नॉट एज ए रिप्रेजेंटेटिव। तो पच्चीस, पाँच सौ रुपए पहले से ही एजेंट की तरफ निकल रहे हो थर्ड पार्टी के। तो ऐसी परिस्थिति में अगर प्रिंसिपल उसको फोर्स करता है ये हजार रुपए वापस करने के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर उसके निकल रहे हैं, तो उस हजार रुपए में से उन पाँच सौ रुपए को डिडक्ट कर सकता है जो पाँच सौ रुपए उसके एजेंट की तरफ निकल रहे थे। तो प्रिंसिपल को ऐसी परिस्थिति में केवल पाँच सौ ही रुपए मिलेंगे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि थर्ड पार्टी की इसमें कोई गलती नहीं है। थर्ड पार्टी जब एजेंट से कॉन्ट्रैक्ट कर रहा था तो वो यही सोच के कर रहा था कि वही प्रिंसिपल है, और उसके दिमाग में यही रहा होगा कि उसकी जो पर्सनल लायबिलिटी है टुवर्ड्स हिम उसको वो सेटिस्फाई करेगा इसी के अंदर, तो उससे हम वो अधिकार नहीं छीन सकते। हाँ, ये बात ठीक है कि हम प्रिंसिपल को राइट दे रहे हैं 231 के अंदर, पर वो ओवर पावरिंग राइट नहीं है। तो अगर कोई भी राइट्स और एब्लिगेशंस ऑलरेडी एग्जिस्ट करती थी एजेंट और उस थर्ड पार्टी के बीच में, जिस सर्कमस्टांस में वो कॉन्ट्रैक्ट निकल के आया, तो जो भी कॉन्ट्रैक्चुअल लायबिलिटी होगी थर्ड पार्टी की, that would be subject to those rights and liabilities.
ठीक है, तो एक ऐसी सर्कमस्टांस, ऐसी सिचुएशन जो हमारे सेक्शन 232 के अंदर निकल के आती है। अब मुझे बताओ सेक्शन 231 और 32 समझ में आए या नहीं, जल्दी से बताओ। सेक्शन 231 और 232 क्लियर है या नहीं, जल्दी बताएँगे बच्चे चैट बॉक्स में वाई टाइप करके। देखो बच्चे ये बहुत, आई वुड नॉट से कठिन, पर ये मैच्योरिटी वाले सेक्शंस हैं। आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपको एकदम बिल्कुल बोलते ना कि, अ, एकदम बिल्कुल आराम जैसे जॉगिंग कर रहे हो ऐसा है, नहीं। These are very conceptual sections. इनको आपको 2 बार, 4 बार, 5 बार, 10 बार सुनना पड़ेगा, 2 बार, 5 बार, 10 बार पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो आप ऐसा मत सोचो कि हर चीज स्पून फीड की जा सकती है। अपनी तरफ से पूरा दिमाग लगाओ, एग्जाम्पल्स को दिमाग में चिपकाने की कोशिश करो। And that is the reason I am saying कि क्लास में समझ आने का मतलब ये नहीं है कि वो ट्रांसलेट हो पाएगा एग्जाम में स्कोर से, because you need to retain that also, you need to make it strong. आपको जब लगता है कि आपको 100% समझ में आ गया, असल में वो समझ में आया होता है आपको 40%, 50%। That is very very real. आज भी जब मैं किसी चीज को पढ़ता हूँ, दैट मुझको कुछ भी नई चीज पता चलती है तो दैट मीन्स कि पिछली बार कोई स्कोप रह गया था। ठीक है बच्चे, सेक्शन 230 का थर्ड पॉइंट क्या है? आप खुद पूछो अपने, अपने दिमाग से, what was the third point? Third point क्या है कि भाई नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति है। सबसे पहला तो प्रिजम्पशन क्या है? नॉन डिस्क्लोजर की स्थिति है, और वो जो आपका जो प्रिंसिपल है उसके खिलाफ वो नहीं, केस फाइल नहीं कर सकते आप, यू कांट सू हिम। तो ऐसी सर्कमस्टांसेस में, ऐसी सिचुएशन में हमारा जो एजेंट है उसको हमने ये अधिकार दे रखा था। ठीक है, उसको वीडियो को दोबारा से रिवाइंड करके देख लेना। ठीक है, अब देखो कॉन्टेक्स्ट बनाओ दिमाग के अंदर, बिल्कुल आँखों को बंद करो और एक स्ट्रक्चर बना के चलो। हमने अभी देखा कि हमने दो सेक्शंस कवर किए जहाँ पर राइट्स और लायबिलिटीज की बात हो रही थी between the third party and the principal, और उन राइट्स एंड लायबिलिटीज पे क्या-क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस लगा, लागू हो रहे हैं। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अभी पिक्चर खत्म नहीं हुई है, अभी पिक्चर आगे चलेगी। ठीक है, देखो अब आता है सेक्शन 233, बस जोड़ते चलो दिमाग के अंदर। अब हम उस व्यक्ति की बात कर रहे हैं जो डील कर रहा है एजेंट से, जो पर्सनली लायबल है। बहुत ध्यान से देखना बच्चे, ये छोटा सा सेक्शन है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसी स्थिति जहाँ पर कोई एजेंट पर्सनली लायबल है, ध्यान से देखना, कोई पर्सनली लायबल है तो कोई भी व्यक्ति जो ऐसे एजेंट से डील कर रहा है उसके पास चॉइस है। ध्यान से देखो बच्चे, उसके पास चॉइस है, वो या तो उस एजेंट को पकड़े या फिर उसके प्रिंसिपल को पकड़े या फिर दोनों को पकड़े। इस बात को याद रखना।
देखो, नॉर्मल एजेंसी का प्रेमाइस क्या है कि कोई भी एजेंट अपने प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करता है तो उसकी कोई पर्सनल लायबिलिटी नहीं होती। जो भी लायबिलिटी होती है प्रिंसिपल की होती है। As long as the acting agent is acting within the authority, उसका अपनी आइडेंटिटी ही नहीं है, और अपनी आइडेंटिटी ही नहीं है तो पर्सनल लायबिलिटी का सवाल ही नहीं उठता। That is the simple logic. अब, अब सुनो बड़े ध्यान से, पर अगर कभी ऐसी परिस्थिति निकल के आए, कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हो, कोई ऐसा एक्ट हो जिसमें एजेंट की पर्सनल लायबिलिटी भी निकल के आ रही हो, उसको पर्सनली लायबल भी बनाया गया हो within the terms of the contract, इसका रीजन क्या हो सकता है? जैसे मैंने अभी आपको एक एग्जांपल दिया था कि एक प्रॉपर्टी में एजेंट का भी इंटरेस्ट था, प्रिंसिपल का भी इंटरेस्ट था। हमको बस इतना याद रखना है कानूनी रूप से कि कोई भी ऐसी परिस्थिति जहाँ पे हम एजेंट को पर्सनली लायबल होल्ड कर सकते हैं, if that is the circumstance, तो हमारे उस थर्ड पार्टी के पास there are three options, there are three options. पहला ऑप्शन बड़ा सीधा सीधा है, क्योंकि उसने वो जो कॉन्ट्रैक्ट है या उसकी तरफ वो जो एक्ट है उस एजेंट ने किया होगा, तो उस एजेंट के खिलाफ केस फाइल करते। अब वो एजेंसी वेजेंसी के चक्कर में फंसे ही ना, वो डायरेक्ट उसी व्यक्ति पे अटैक करे जिस व्यक्ति ने उसका नुकसान किया है या उसके साथ डील किया है, तो टू सू दी एजेंट। या फिर उसके पास चॉइस है कि वो एजेंसी के प्रिंसिपल को इस्तेमाल करे और उसका प्रिंसिपल ढूंढे, एजेंट का प्रिंसिपल ढूंढे कि किसके बिहाफ पे वो एक्ट कर रहा था। भले ही उसकी भी पर्सनल लायबिलिटी बन रही थी, पर वो किसके बिहाफ पे एक्ट कर रहा था, किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, और उसके प्रिंसिपल को सू कर दे, जो नॉर्मल हम एजेंसी की स्थितियों में करते हैं। और तीसरा है to be on the safe side, जो सबसे ज्यादा किया जाता है कि वो दोनों को पकड़ ले, दोनों को सू कर दे। ऐसा कब होगा? जैसा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया कि पर्सनल लायबिलिटी एजेंट की इस वजह से निकल के आ रही है क्योंकि he also is interested in the subject matter. तो यहाँ पे टू द एक्सटेंट ऑफ उसको भी हम पकड़ सकते हैं। तो कभी भी ऐसी परिस्थिति जहाँ पर कोई एजेंट केवल एक एजेंट की तरह नाम ना काम कर रहा हो, बल्कि उसकी अपनी भी आइडेंटिटी, मतलब एक ऐसा मिक्सचर, आजकल बहुत कॉमन हो गया है ये मिक्सचर, एक ऐसा मिक्सचर जहाँ पे एक व्यक्ति एजेंट के तौर पर भी है और अपने तौर पर भी है, एक ऐसी सिचुएशन कि उसकी पर्सनल कैपेसिटी भी है, रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी है, within the same, same act, within the same contract. तो ऐसी सिचुएशन में जिसके साथ वो डील कर रहा है, he has got all these three options.
वो अपने हिसाब से चीजों को देख सकता है, पर इस सेक्शन को लागू करने के लिए ये होना जरूरी है। अगर कोई सिंपल सा नॉर्मल सा एजेंसी का कॉन्ट्रैक्ट है, जैसा हम जानते हैं कि हमने किसी को अथॉरिटी दी और वो हमारे बिहाफ पे एक्ट कर रहा है, उसका अपना कुछ लेना देना नहीं है, वहाँ पर इस सेक्शन की कोई जरूरत नहीं है, इसकी कोई जगह नहीं है। It comes on, in, into the picture only in situations when this is the scenario, when this is the scenario. तो स्टिक टू that, ठीक है। तो ये है बच्चे हमारा सेक्शन 233। और देखो अभी जो अगला सेक्शन है सेक्शन 234, इसको बड़ा ध्यान से देखना। यहाँ पे कहानी बिल्कुल अलग है, पर समझ में आ जाएगी। यहाँ पे एक ऐसे व्यक्ति की बात हो रही है जिस व्यक्ति ने कॉन्ट्रैक्ट किया है एक एजेंट के साथ, ध्यान से देखना, और ये जो व्यक्ति है उस एजेंट को ये विश्वास दिलाता है, मतलब ये जो थर्ड पार्टी है उस एजेंट को ये विश्वास दिलाता है कि आ, कल को अगर कोई गड़बड़ हुई इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर तो मैं तुमको नहीं पकड़ूँगा, मैं केवल प्रिंसिपल को पकड़ूँगा। या फिर ऐसा क-, ऐस, इसका उल्टा करता है कि वो विश्वास दिलाता है प्रिंसिपल को कि कल को अगर कोई गड़बड़ हुई तो मैं तुमको नहीं पकड़ूँगा बल्कि केवल एजेंट को पकड़ूँगा। इन दोनों ही परिस्थिति में वो अपनी इस बात से बाध्य रहेगा, वो उससे पीछे नहीं हट सकता। ये सेक्शन डायरेक्टली जुड़ा हुआ है बच्चे 233 से, उसी के कॉन्टेक्स्ट में समझना। जैसे 233 में मैंने बोला ना कि कोई भी एजेंट जब पर्सनल लायबिलिटी लेता है तो थर्ड पार्टी के पास तीन ऑप्शंस होते हैं, एजेंट के खिलाफ जाए, प्रिंसिपल के खिलाफ जाए या दोनों के खिलाफ जाए। मानो ऐसी ही किसी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जहाँ पे एजेंट की पर्सनल लायबिलिटी बन रही थी, पर उस थर्ड पार्टी ने ऐसा कोई वादा किया जिसमें उसने बोला कि मैं आप दोनों को नहीं पकड़ूँगा, एजेंट से बोला या, या तो एजेंट से बोला कि भाई मैं तुमको नहीं पकड़ूँगा, तुम परेशान मत हो, मैं प्रिंसिपल के खिलाफ ही केस फाइल करूँगा कल को, कर मैं तुम्हारे खिलाफ भी सकता हूँ क्योंकि दो सौ पैंत-, दो सौ तैंतीस मेरे को ये अधिकार देता है, पर मैं प्रिंसिपल के खिलाफ करूँगा। या फिर वो प्रिंसिपल को ऐसा इंड्यूसमेंट देता है कि भाई आ, इस कॉन्ट्रैक्ट में देखो वो पर्सनली लायबल है एजेंट, तो कल को कोई दिक्कत हुई तो मैं प्रिंसिपल आपको नहीं करूँगा, मैं एजेंट को करूँगा। ऐसा कोई प्रॉमिस कर रहा है तो पहले से ही बता रहा है कि वो क्या चॉइस लेगा आउट ऑफ द थ्री जो हमने डिस्कस करी। तो जो भी चॉइस के बारे में वो इंड्यूसमेंट दे रहा है और बाद में वो आगे जाके कॉन्ट्रैक्ट में कन्वर्ट होता है, तो वो उस चॉइस से बंधा रहेगा। अब कल को अगर सच में केस फाइल करने की नौबत आएगी इस थर्ड पार्टी के द्वारा और उसने वादा कर रखा है एजेंट को कि वो उसके खिलाफ केस फाइल नहीं करेगा, तो वो एजेंट के खिलाफ नहीं कर सकता, उसको प्रिंसिपल को ही पकड़ना होगा। या फिर वाइस वर्सा कि उसने अगर प्रिंसिपल को ये वादा कर रखा है तो वो एजेंट के खिलाफ नहीं कर सकता, मतलब प्रिंसिपल के खिलाफ नहीं कर सकता, उसे एजेंट के खिलाफ ही करना होगा। ठीक है, ऐसा क्यों है? क्योंकि ये वेरी फाउंडेशन हो सकता है उस बंदे का उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर करने के लिए। अगर एजेंट को ये वादा ना किया गया होता कि उसके खिलाफ केस फाइल नहीं करेगा थर्ड पार्टी, तो हो सकता है कि एजेंट ने अपनी पर्सनल लाइबिलिटी रखी ना होती, हो सकता है वो एजेंट बनता ही नहीं। या फिर वाइस वर्सा कि अगर प्रिंसिपल को ये तसल्ली ना दी होती कि उसके खिलाफ केस फाइल नहीं करेंगे, तो हो सकता है वो उस कॉन्ट्रैक्ट का प्रिंसिपल बनता ही नहीं। तो उसके साथ कल को धोखा ना हो, इसलिए बोला गया है कि थर्ड पार्टी अगर ऐसा कोई इंड्यूसमेंट देता है अपनी चॉइस के बारे में जो उसको दी गई है, उसको उस तक स्टिक रहना पड़ता है। वो कल को ये नहीं बोल सकता कि मैं तो कुछ भी करूंगा या मैं दोनों के खिलाफ केस फाइल करूंगा। तो आपको हमेशा क्या करना है, हमेशा 233 और 234 को साथ में पढ़ना है। तो जैसे 231 और 232 का एक कॉम्बिनेशन हो गया नॉन डिस्क्लोजर वाला, ऐसे ही 233 और 234 का हो गया, जहां पे थर्ड पार्टी के राइट्स की बात है, जहां पे एजेंट की पर्सनल लाइबिलिटी बन रही है। ठीक है, क्लियर है? पहले मुझे बताओ कॉम्बिनेशन समझ में आ रहे हैं? 31, 32, 33, 34 क्लियर है? समझ में आए बच्चे सभी लोगों को? हाँ, अब देखो नेक्स्ट इज सेक्शन 235। इसमें बच्चे प्रिटेंडेड एजेंट की बात होती है। ये बहुत यूनिक सेक्शन है अपने आप में, अपने आप में अलग है, स्टैंड आउट करता है ये सेक्शन। यहां पे देखो, यहां पे कोई व्यक्ति है जो गलत तरीके से, झूठे तरीके से अपने आप को दिखा रहा है कि वो किसी व्यक्ति का अनऑथराइज्ड एजेंट है। यहां पे वो दिखा रहा है, अभी तक 231-32 में क्या था कि कोई व्यक्ति छुपा रहा था, डिस्क्लोज नहीं कर रहा था। यहां पे वो बता रहा है कि भाई मैं ऑथराइज्ड एजेंट हूं किसी व्यक्ति का, पर असलियत में नहीं है। और ऐसा करके वो किसी तीसरे व्यक्ति के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर ले रहा है। तो ऐसी स्थिति में ये जो व्यक्ति है जिसने झूठ बोला, इसकी पर्सनल लायबिलिटी होगी। और उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर अगर उस पार्टी का कोई भी नुकसान होता है, जिसको उसने झूठ बोला था कि मैं फलाना फलाना एजेंट हूं, तो उसको कंपेंसेशन देना पड़ जाएगा।
पर अगर ये जो एक्ट्स हैं जो इस एजेंट ने बिना अथॉरिटी के किए, अपने आप को झूठे तरीके से रिप्रेजेंट किया कि मैं फलाने व्यक्ति का एजेंट हूँ, अगर वो फलाना व्यक्ति इसको स्वीकार कर लेता है अपने एजेंट की तरह और इसने जो किया उस थर्ड पार्टी के साथ उसको रेटिफाई कर देता है। रेटिफाई का कॉन्सेप्ट पढ़ाया था ना मैंने आपको लास्ट क्लास में कि भले ही जब वो काम किया गया तब वो एजेंसी के तहत नहीं था, पर बाद में उसको रेटिफाई करके एजेंसी के अंदर लाया जा सकता है। तो रेटिफाई, जो रेटिफिकेशन होता है वो रेट्रोस्पेक्टिवली काम करता है। तो अगर उस फलाने व्यक्ति ने जिसके बिहाफ पे झूठा बोला था कि मैं एजेंट हूँ, अगर उसने रेटिफाई नहीं किया तो इसकी पर्सनल लायबिलिटी बनेगी और इसको कंपेंसेशन देना पड़ेगा। और अगर उसने रेटिफाई कर दिया तो लायबिलिटी किसकी हो जाएगी? उसी प्रिंसिपल की जिसने रेटिफाई किया है। मानो फॉर एग्जाम्पल, मानो ये व्यक्ति है, ये व्यक्ति बोलता है कि मैं फलानी एबीसी नाम की कंपनी का, अ, वो हूँ, एम्प्लॉई हूँ और मेरे पास रिक्वायर्ड अथॉरिटी है to act on their behalf. असल में ऐसा नहीं है, असल में ये झूठ बोल रहा है। असल में ये कोई प्राइवेट बंदा है जो कोई छोटी मोटी फ्रीलांसिंग करता है, इसको कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए इस थर्ड पार्टी के साथ, इसलिए ऐसा झूठ बोल रहा है। और ये जो थर्ड पार्टी है, मानो ये भी कोई बड़ी कंपनी है, अब बड़ी कंपनी है, कोई ऐसे छोटे मोटे आदमी से तो डील नहीं करती, तो इसने झूठा बोल दिया क्योंकि मैं भी किसी बड़ी कंपनी का आदमी हूँ और उस बिहाफ पे काम ले लिया, कॉन्ट्रैक्ट ले लिया इस थर्ड पार्टी से, झूठ बोल के कि मैं फलाने बंदे का एजेंट हूँ, असल में ये है नहीं। अब ये जो कॉन्ट्रैक्ट है जो इसने किया झूठ बोलकर इस व्यक्ति के साथ, अब अगर इस कॉन्ट्रैक्ट की वजह से इस थर्ड पार्टी को कोई भी नुकसान होगा तो ज़िम्मेदारी उस व्यक्ति की नहीं होगी जिसका, जिसको इसने अपने आप का झूठा एजेंट बनाया था। अब ये तो उसी के खिलाफ केस फाइल करेगा क्योंकि इसे लगता है कि ये वही प्रिंसिपल है, तो इसका जो केस होगा उस प्रिंसिपल के खिलाफ वो रिजेक्ट हो जाएगा और इसको बोला जाएगा कि आप उसी व्यक्ति के खिलाफ करो जिसके साथ आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है क्योंकि उसने आपसे झूठ बोला था। तो इसकी पर्सनल लायबिलिटी होगी और इसको कंपेंसेशन पे करना पड़ेगा इसको हर एक लॉस का। पर इसके पास एक आइडिया है, अगर ये किसी भी तरीके से उस कंपनी के पास पहुँच जाए जिसके बारे में इसने झूठ बोला था और उसको सब कुछ बता दे कि ऐसा ऐसा है, ये ये मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया था, आप संभाल लो, और अगर इस कॉन्ट्रैक्ट में का पार्ट बनने से उस, उस कंपनी को लगता है कि कोई भी फायदा है मेरा और वो इस एक्ट को रेटिफाई कर देती है, भले ही उस समय पे ऐसा नहीं था, उस समय पे ये उस कंपनी का एजेंट नहीं था, इसने झूठ बोला था, अगर वो रेटिफाई कर देती है तो ये जो एक्ट था कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करने का थर्ड पार्टी के साथ, वो ऑथराइज्ड बन जाएगा रेट्रोस्पेक्टिवली, और वहाँ पर इसकी पर्सनल लायबिलिटी खत्म हो जाएगी और ये जो व्यक्ति है उस प्रिंसिपल के पास जो हमेशा से प्रिंसिपल नहीं था पर बाद में बना है, उसके खिलाफ केस फाइल कर सकेगा। ठीक है, तो सेक्शन 235 एक प्रिटेंडेड एजेंट, एक झूठे एजेंट के बारे में है। कोई एक ऐसा व्यक्ति जो असल में एजेंट नहीं है पर किसी का एजेंट बन के किसी के साथ डील करता है, तो ऐसी स्थिति में कोई भी होने वाला नुकसान उसकी खुद की ज़िम्मेदारी होती है। जब अगर वो रेटिफाई करा लेता है उसी व्यक्ति से जिसका झूठा एजेंट होने का उसने बोला था, तो फिर ज़िम्मेदारी उस प्रिंसिपल की हो जाती है। ठीक है, दिस इज सेक्शन 235। क्लियर है सभी लोगों को बच्चे? 235 समझ में आया है सभी लोगों को? चैट बॉक्स में यस बोलेंगे। क्लियर है? चलो बस 10 मिनट और लगेंगे, सब कुछ हो जाएगा। अब देखो सेक्शन 236 देखो, कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया गया है एक एजेंट के तौर पर, ध्यान से देखना, ऐसा व्यक्ति के पास अधिकार नहीं होगा उस कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस मांगने का, अगर वो सच्चाई में एजेंट की तरह काम नहीं कर रहा था बल्कि अपने खुद प्रिंसिपल की तरह काम कर रहा था। तो सेक्शन 236 क्या है? 235 का जस्ट अपोजिट है। 235 में हमने अभी क्या सीखा था बच्चे? एक ऐसी परिस्थिति जहाँ पे कोई व्यक्ति एजेंट नहीं था और बता रहा था कि मैं एजेंट हूँ और कोई गड़बड़ हो रही थी तो दूसरा व्यक्ति उसके खिलाफ केस फाइल कर रहा था और अपना वसूल रहा था पैसा जो भी उसका नुकसान हुआ है। इस सेक्शन के अंदर खास बात क्या है, इस सेक्शन में क्या हुआ है कि कोई व्यक्ति फिर से एजेंट के तौर पर ही एक्ट कर रहा है, बता रहा है कि मैं एजेंट के तौर पर एक्ट कर रहा हूँ, पर असल में वो एजेंट के तौर पर एक्ट नहीं कर रहा है, अपने खुद के बिहाफ पे एक्ट कर रहा है। जैसे ये व्यक्ति था, इसे झूठ बोला था कि मैं फलाने व्यक्ति का एजेंट हूँ, असल में ये अपने बिहाफ पे ही कर रहा था, अपने फायदे के लिए कर रहा था। अब कल को मानो इसने ये जो कॉन्ट्रैक्ट किया उसमें ये थर्ड पार्टी बदमाशी देने लगे। अभी हमने क्या प्रिज्यूम किया था 235 के अंदर कि ये बदमाशी दे रहा था, इसलिए इसको अधिकार दे रहे थे कि इससे कंपेंसेशन क्लेम करो। यहाँ पे क्या हो रहा है कि इस कॉन्ट्रैक्ट को मैं ये बदमाशी दे रहा है, तो इसने अपने बिहाफ पे किया बट एज ए एजेंट किया, झूठ अब झूठ बोला। अब ये पार्टी उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा नहीं कर रही है, तो ये जो बंदा है जिसने झूठ बोला था, इसके पास अधिकार नहीं होगा अपनी ओन कैपेसिटी में इस व्यक्ति के खिलाफ केस फ़ाइल करने का, भले इसने झूठा बोला हो, क्योंकि इसने अपने आप को रिप्रेजेंट एज एन एजेंट किया है और एक एजेंट के पास अथॉरिटी नहीं होती है केस फ़ाइल करने की नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में, जब तक वो पर्सनली इंटरेस्टेड ना हो। तो ऐसी सिचुएशन में डेस्पाइट दी फैक्ट, ध्यान से सुनना कितना बड़ा नुकसान है ऐसे व्यक्ति का, तभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। डेस्पाइट दी फैक्ट कि वो असलियत में तो अपने ही बिहाफ पे एक्ट कर रहा था, उसने तो झूठ बोला था कि वो मैं एजेंट हूँ, फिर भी इसके पास ये अधिकार नहीं होगा कि इस व्यक्ति के खिलाफ केस फ़ाइल कर सके। तो अगर ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं करता है, ना करे, इसके पास कोई भी रेमेडी नहीं है, कोई भी रेमेडी नहीं है। तो आप दोनों तरफ़ से मारे जाते हो। जब आप एजेंट नहीं होते और एज ए एजेंट किसी के साथ डीलिंग करते हो तो वो तो आपको पकड़ सकता है 235 के अंदर और अपना सारा नुकसान वसूल सकता है, पर कल को उसने बदमाशी करी तो you can't do anything about it. तो ये डबल मार है, इसलिए कभी भी एजेंसी के बारे में मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं करना चाहिए और इन्हीं सेक्शन की वजह से कोई करता नहीं है। ठीक है, अब बढ़ते हैं बच्चे सेक्शन 237 पे। अब ये सेक्शन 237 देखो, अगर कोई भी एजेंट, अथॉरिटी वाली बात आ गई ना, अथॉरिटी के लिए वो डायग्राम याद रखो, अगर कोई एजेंट बिना अथॉरिटी के कोई भी कृत्य करता है या किसी तरीके की ज़िम्मेदारी लेता है थर्ड पार्टीज़ की तरफ़ अपने प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करते करते, ऐसी सिचुएशन में आप सभी को पता है कि वो जो प्रिंसिपल है वो बाउंड हो जाएगा उन एक्ट्स और ऑब्लिगेशन से, अगर, अगर हमेशा नहीं क्योंकि वो विदाउट अथॉरिटी है, अगर उस प्रिंसिपल ने अपने वर्ड से या अपने कंडक्ट से उस थर्ड पार्टी को ये विश्वास दिलाया हो कि वो जो एक्ट हैं और वो जो ऑब्लिगेशंस हैं जो उस एजेंट ने किए हैं असल में बिना अथॉरिटी, कि वो एक्ट और एजेंट, वो एक्ट और ऑब्लिगेशंस करने की पावर है उस एजेंट के पास। तो मतलब असल में एजेंट के पास पावर नहीं थी, असल में प्रिंसिपल ने एजेंट को वो पावर नहीं दी थी, पर अगर प्रिंसिपल ने अपने कंडक्ट से ये दर्शाया किसी थर्ड पार्टी को कि उसके पास वो पावर है, और कल को एजेंट ने उन पावरों को एक्सरसाइज कर दिया टुवर्ड्स that third party, तो जो प्रिंसिपल है वो बाउंड रहता है, भले ही असलियत में उसने ऐसी कोई अथॉरिटी ना दी हो। ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ ऑलरेडी। बस आपके लिए मेरे, आपके लिए मेरे पास एक सवाल है कि ये जो अथॉरिटी जिसका सेक्शन 237 जिक्र कर रहा है, ये कौन सी अथॉरिटी है, क्या नाम है उस अथॉरिटी का, कोई बता सकता है? अगर नहीं बताया तो बड़ी शर्म की बात है, <laughs> सारी मेहनत खराब है, और अगर बताया तो मानूँगा आप में दम है। कौन सी अथॉरिटी है? क्या वो एक्सप्रेस अथॉरिटी है? अथॉरिटी दे रहा है क्या प्रिंसिपल? वो तो लिखा हुआ है ना कि अथॉरिटी नहीं दे रहा। कंडक्ट किसकी तरफ है, थर्ड पार्टी की तरफ है या एजेंट की तरफ है? थर्ड पार्टी की तरफ है। अपेरेंट अथॉरिटी, यहाँ पे हम बोल रहे थे ना कि प्रिंसिपल अपने कंडक्ट से किसी थर्ड पार्टी को विश्वास दिलाता है कि किसी एजेंट के पास कुछ करने की पावर है जो कि असल में उसके पास नहीं है। तो ऐसी परिस्थिति में कल को अगर वो एजेंट वो चीजें करता है टुवर्ड्स that third party, तो प्रिंसिपल बाउंड होगा। इसकी वजह से एजेंट पे वो अथॉरिटी नहीं आ जाएगी, एजेंट विदाउट अथॉरिटी एक्ट कर रहा है, पर टुवर्ड्स दोज थर्ड पर्सन जिसको अपने कंडक्ट से विश्वास दिलाया था इस प्रिंसिपल ने, उनकी तरफ वो बाध्य होगा क्योंकि उनकी कोई गलती नहीं। ये बड़ी दुख की बात है कि एक बच्चे ने केवल अपारेंट लिख के देखा है, बा-, बाकी सो रहे हैं, मुझे नहीं पता या फिर समझ में नहीं आया है। दिस इज सो सैड। ठीक है, अब देखो आखिरी section, the very last section, इसी के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट का सफर भी कंप्लीट हो जाएगा। अब ये जो 238 है, ये बच्चे दो चीजों की बात करता है, जिस दो चीजों को हमने इसी कॉन्ट्रैक्ट के स्टैट्यूट के अंदर बहुत दिमाग मारा था। पहले ही बता दे रहा हूँ, सेक्शन 17 और सेक्शन 18 फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन की बात करता है। तो आपको हमेशा इस सेक्शन को दो सेक्शन 17 और 18 के साथ ही पढ़ना है पहले ही। अब देखो क्या कह रहा है सेक्शन, कोई भी मिसरिप्रेजेंटेशन या कोई भी फ्रॉड जो एजेंट के द्वारा किया जा रहा है, जब वो अपने एजेंसी का काम कर रहा है, मतलब अपनी अथॉरिटी के अंदर काम कर रहा है, तो उस मिसरिप्रेजेंटेशन का, उस फ्रॉड का जो उस एजेंट के साथ किया गया है, वही प्रभाव होगा जैसे कि उस मिसरिप्रेजेंटेशन को, उस फ्रॉड को उस प्रिंसिपल ने खुद ही किया।
खुद ही किया हो। देखो एजेंसी का प्रिंसिपल है ना कि एजेंट प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करता है, एजेंट प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करता है, तो जो भी कुछ एजेंट करता है वाइल रिप्रेजेंटिंग वो प्रिंसिपल की ज़िम्मेदारी होती है। तो अगर कोई एजेंट अपने एजेंसी के अंदर काम करते हुए किसी थर्ड पार्टी को कोई झूठ बोल रहा है, कुछ मिसरिप्रेजेंट कर रहा है या उसके साथ कोई फ्रॉड कर रहा है, तो प्रिंसिपल जिम्मेदार होगा। यहाँ पे हम ये नहीं पूछ रहे, ये सवाल ही नहीं है कि प्रिंसिपल से पूछ के मिसरिप्रेजेंटेशन कर रहा है या फ्रॉड कर रहा है एजेंट। पूछ के कर रहा हो, बिना पूछ के कर रहा हो, प्रिंसिपल को पता हो ना पता हो, डजंट मैटर। अगर एजेंट के द्वारा मिसरिप्रेजेंटेशन या फ्रॉड होता है तो उसकी ज़िम्मेदारी प्रिंसिपल की ही होती है। पर पर अगर वो जो फ्रॉड है, जो मिसरिप्रेजेंटेशन है, वो उस एजेंट की अथॉरिटी के बियॉन्ड जा रहा है, मतलब आउट ऑफ अथॉरिटी है, इन चारों में से कहीं भी नहीं गिर रहा वो फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन जिस चीज के बारे में किया गया है, तो ऐसी परिस्थिति में, ऐसी सिचुएशन में हम प्रिंसिपल पे इंप्यूट नहीं करेंगे उस ज़िम्मेदारी को। अब देखो बच्चे, मुझे नहीं पता कि आप लोग कितना इस बात को समझ पा रहे हो, पर ये बड़ा कॉन्सिक्वेंशियल सेक्शन है। कुछ ऐसी सिचुएशन है कि ये एक एजेंट है, ये थर्ड पार्टी है, ये दोनों डील कर रहे हैं, ये एजेंट इस प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये एजेंट मिसरिप्रेजेंटेशन या फिर फ्रॉड कर रहा है इस व्यक्ति के साथ। हम ये कह रहे हैं कि ये मिसरिप्रेजेंटेशन और ये फ्रॉड जो एजेंट कर रहा है, अगर वो विद इन अथॉरिटी रहते हुए कर रहा है, मतलब वो जो जिस बारे में डीलिंग हो रही है दोनों के बीच में, वो ऐसी चीज के बारे में है जिसके बारे में प्रिंसिपल ने अथॉरिटी दे रखी है एजेंट को, अगर ऐसा है तो ये माना जाएगा कि ये मिसरिप्रेजेंटेशन फ्रॉड उस प्रिंसिपल के द्वारा किए जा रहे हैं। तो कल को अगर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, सेक्शन 17 और 18 के अंदर क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल हो जाता है, हटा देते हैं कॉन्ट्रैक्ट को, राइट। तो ये जो व्यक्ति है इस कॉन्ट्रैक्ट को हटा सकेगा, ना केवल इस व्यक्ति के खिलाफ बल्कि इस व्यक्ति के खिलाफ भी, on the ground of misrepresentation and fraud, भले ही इसको इस बात की जानकारी हो या ना। ऐसा क्यों है? क्योंकि जब आप किसी व्यक्ति को एजेंट चुनते हो तो आपकी ज़िम्मेदारी है, वो जो भी कुछ करेगा आपके नाम से आप उससे बाध्य रहोगे, अच्छा या बुरा। इसलिए बोलते हैं कि एजेंट को बड़ा ध्यान से, बड़ा समझदारी से चुनना चाहिए। आप कल को उस एजेंट से पल्ला नहीं झाड़ सकते अगर वो कुछ गलत करता है तो। जितना उसका सही करने से आप फायदा उठाते हो, उतना ही उसके गलत करने के आप जिम्मेदार भी होते हो।
पर यहीं बच्चे हमको एक बात सोचनी पड़ेगी कि हमने शुरुआत में आज के लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि कोई भी एजेंसी कभी भी किसी भी किसी भी अनलॉफुल चीज के बारे में नहीं हो सकती। कोई भी चीज कभी भी किसी अनलॉफुल चीज के बारे में नहीं हो सकती या क्रिमिनल चीज के बारे में नहीं हो सकती। बोला था कि कोई भी एजेंट अगर कोई अनलॉफुल चीज करता है तो उसकी ज़िम्मेदारी प्रिंसिपल की नहीं होती है। अगर कोई भी एजेंट कोई क्रिमिनल चीज करता है तो उसकी ज़िम्मेदारी प्रिंसिपल की नहीं होती है। तो ये मिसरिप्रेजेंटेशन और फ्रॉड के बारे में प्रिंसिपल की ज़िम्मेदारी को क्यों बताया जा रहा है? ये सोचा आप में से किसी ने कि ऐसा क्यों है? Why this is not being considered उन सेक्शनों के अंदर? हाँ ये बात ठीक है, चलो मिसरिप्रेजेंटेशन और फ्रॉड को क्रिमिनल नहीं मान सकते, क्योंकि क्रिमिनल होने के लिए it needs to satisfy certain additional requirements. अभी अगर उसको सिविल कॉन्टेक्स्ट में ही देखें तो सवाल ये है कि क्या ये मिसरिप्रेजेंटेशन फ्रॉड करना अनलॉफुल की डेफिनेशन में आता है? ये भी सोचना पड़ेगा हमको। ये सारे एनालिसिस के क्वेश्चन है जो आपको पूछने चाहिए अपने आंसर्स के अंदर। क्या किसी के साथ मिसरिप्रेजेंटेशन करना अनलॉफुल है? यहीं पे आपको एक बात समझनी है कि सवाल ये नहीं है कि मिसरिप्रेजेंटेशन करना अनलॉफुल था या नहीं, फ्रॉड करना अनलॉफुल था या नहीं। ये जो सेक्शन है 238, ये उस मिसरिप्रेजेंटेशन और उस फ्रॉड के परिणाम के बारे में, उसके रिजल्ट के बारे में, उस एक्ट के बारे में नहीं है। तभी हमको यहाँ पे इस प्रिजम्पशन की जरूरत पड़ रही है, वरना हमको इस प्रिजम्पशन की जरूरत नहीं पड़ती। हम कह रहे हैं कि ये माना जाएगा जैसे कि वो मिसरिप्रेजेंटेशन फ्रॉड प्रिंसिपल ने किया हो। ऐसा हमको बोलना ही इसलिए पड़ रहा है क्योंकि आमतौर पर ऐसी कोई चीज जब एजेंट करता है वो प्रिंसिपल पे इंप्यूट नहीं होती है। अगर वो इंप्यूट होती होती तो, तो ये कहना ही नहीं पड़ता, वो तो ऑटोमेटिक बात है, एजेंसी है तो वो जो भी कुछ कर रहा है उसके लिए प्रिंसिपल बाउंड हो गई, क्या कहने की जरूरत है। पर यहाँ पे ये लिखना पड़ रहा है कि ये माना जाएगा कि वो जैसे कि प्रिंसिपल ने किया। This is only for the purpose of saving this person, क्योंकि बच्चे ये रिलेशनशिप का नेचर ही ऐसा है। जिस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर पार्टीज ये दोनों हैं तो सेक्शन 17 और 18 के अंदर कॉन्ट्रैक्ट भी इन दोनों के ही खिलाफ हटाया जा सकता है। इसके साथ तो कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है ना इसका।
तो सेक्शन 17 के अंदर या 18 के अंदर इसके खिलाफ किसको वॉइडेबल कराएगा? ये तो एग्जिस्ट ही नहीं करता। And that is the reason कि हम कह रहे हैं कि वो विद इन अथॉरिटी एक्ट करना चाहिए, क्योंकि जब तक वो विद इन अथॉरिटी एक्ट कर रहा है वो एग्जिस्ट करता ही नहीं है, और कॉन्ट्रैक्ट है इन दोनों के बीच में। समझ रहे हो मेरी बात को? सेक्शन 17 और 18 मिसरिप्रेजेंटेशन और फ्रॉड कॉन्ट्रैक्ट को एग्जिस्टेंस में आने से नहीं रोकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है। इट इज जस्ट दैट कि वो कॉन्ट्रैक्ट हटाया जा सकता है। तो कॉन्ट्रैक्ट तो बन रहा है ना, बन रहा है मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट बनाने में सक्षम है डिस्पाइट द फैक्ट कि मिसरिप्रेजेंटेशन कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है, और ये कॉन्ट्रैक्ट अपने बिहाफ पे तो बना नहीं रहा, एज ए एजेंट बना रहा है, तो कॉन्ट्रैक्ट बना रहा है इन दोनों में, तो ऑब्वियसली हटेगा भी वो ये इन दोनों के बीच में। दैट इज द रीजन कि ये सेक्शन 238 अप्लाई होता है। अगर मिसरिप्रेजेंटेशन फ्रॉड की वजह से कोई कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल ना हो के वॉइड होता होता, जैसे मिस्टेक में होता है, तो फिर इन सब की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट पिक्चर में ही नहीं आया, तो किसी भी फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन को इंप्यूट नहीं करना पड़ता प्रिंसिपल, क्योंकि वो बनने से पहले ही खत्म हो गया। ये हुआ ही इसलिए। पर इस सब की बात पीछे ये जरूरी है कि वो एजेंट है विद इन अथॉरिटी एक्ट कर रहा हो, क्योंकि उसकी जो नॉन एग्जिस्टेंस है वो तभी तक रहती है जब तक वो विद इन अथॉरिटी एक्ट कर रहा होता है। The point he crosses that authority, तो उसका रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी खत्म हो जाती है, उसकी पर्सनल कैपेसिटी शुरू हो जाती है। तो अगर कोई व्यक्ति कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, जो कॉन्ट्रैक्ट उसकी अथॉरिटी से बाहर है, उसके अंदर अगर मिसरिप्रेजेंटेशन और फ्रॉड कर रहा है, तो वहाँ पे प्रिंसिपल की कोई जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि वो अथॉरिटी के बाहर है तो वो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में एक्ट कर रहा है। और ऐसी सिचुएशन में कॉन्ट्रैक्ट इन दोनों के बीच में नहीं बनेगा, कॉन्ट्रैक्ट बनेगा इन दोनों के बीच में, और उस मिसरिप्रेजेंटेशन और फ्रॉड का इस्तेमाल करके कॉन्ट्रैक्ट खत्म भी होगा तो इन दोनों के बीच में होगा। इसलिए हमें इस, इस प्रिजम्पशन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी 238 की। तो दो सौ, 238 के लिए इट इज वेरी एसेंशियल कि जो, uh, मिसरिप्रेजेंटेशन या फ्रॉड हो रहा है by the agent, that has to be in relation to an act जो उसकी अथॉरिटी के अंदर था, मतलब he is, he should be in a non existing state. ठीक है, this is the last section, the very last section. I am feeling a bit emotional कि यार कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, इतना मजा आता था कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाने में, पढ़ने में। पढ़ाना तो बच्चे 2 घंटे की क्लास होती है, बट वो पूरे दिन की तैयारी, आई मिस दैट। आप मुझे बताओ एक बार finally, are we all clear सारे सेक्शंस के बारे में? कोई भी क्वेश्चन किसी को पूछना है आप पूछ लो, चलो मैं गुस्सा नहीं करूँगा, ठीक है, पूछो अगर कोई भी बात नहीं समझ में आई है।
क्योंकि हम फिनिश ऑफ कर रहे हैं। देखो कुछ चीजें बच्चे कॉम्प्लिकेटेड हैं, मैं आप लोगों को दोष नहीं दे सकता, मैं भी आप लोगों की सिचुएशन में रहा हूँ कई बार और मेरे को भी उतना अच्छे से नहीं समझ में आता है पहली बार, और मैं ऑब्वियसली आपको अपनी और आपकी स्थिति को कंपेयर भी नहीं कर सकता हूँ। I have given a lot of time इन चीजों को पढ़ने में, ठीक है, पर आपको ऐसा नहीं करना है। देखो आप अपनी एक अप्रोच को अपनाओ, जो अप्रोच मैं भी अपनाता था। जरूरी नहीं है कि हमको हर चीज समझ में आए, पर जरूरी है कि काम की हर चीज समझ में आए। दोनों में फर्क है। कानून इतना पेचीदा है ना, ऐसे शब्दावली, ऐसे एक्सप्रेशंस को यूज करेगा कि 100% clarity, I am not saying it is impossible, but it will take years after years. आप जज बने बने शायद 30-40 की साल की प्रैक्टिस कर लोगे तब शायद चांसेस हैं, तब भी कोई गारंटी नहीं है। बट इट इज इंपॉर्टेंट। मैं एक शब्द बार बार इस्तेमाल करता हूँ, उस शब्द ने ही मेरे को लॉ पढ़ना सिखाया। You need to understand the essence कि वो सेक्शन कह क्या रहा है, व्हाट इज द लॉजिक। अगर आपको वो एसेंस समझ में आ रहा है, वो लॉजिक, वो कहानी समझ में आ रही है, वहाँ सेटिस्फाई हो जाएगा। फिर उसको बस जितना बार खुद से पढ़ोगे उतनी ज्यादा क्लैरिटी बढ़ेगी। कोई भी टीचर आपको एसेंस समझा सकता है, वर्ड वर्ड पकड़ के ना, थोड़ा सा उसमें क्या होता है, एक तो वो टाइम कंज्यूमिंग होता है, और उसमें हम लोग ना, हमारा जो अटे-, ऐसे भी टीचर्स हैं who focus on each and every word, उसमें हमारा फोकस समझने से ज्यादा रटने पे आ जाता है, और वो मैं कभी नहीं होने दूँगा इन क्लासेस में। मैं समझ रहा हूँ जो बच्चा वो बार-बार पूछ रहा है कि what, uh, where the principal though, uh, though disclose can not be sued, ये वाली उसको सिचुएशन नहीं समझ में आ रही है। और ये भी सवाल पता है उसका कहाँ से आ रहा है, ये वाले एलिमेंट से आ रहा है, कैन नॉट बी सूड। यही मैं उसको, वो तब भी मैं समझा रहा था आपको, सेक्शन डजेंट मैटर आप क्या क्रेव कर रहे हो, आप क्रेव कर रहे हो एग्जाम्पल कि सर ऐसा कब होगा, कैन नॉट बी सूड की सिचुएशन कैसे होगी, और वो सोचने वाली बात है क्योंकि प्रिंसिपल बनने के लिए you need the capacity to the contract, और जब आपके पास कैपेसिटी टू द कॉन्ट्रैक्ट है तो कब ऐसी परिस्थिति बनेगी कि आपके पास खिलाफ केस नहीं फाइल हो सकता। तो it is going to be very hard मेरे लिए भी। But again coming to the essence point, did you understand the point और नॉट? एंड द पॉइंट इज कि भले ही पता है प्रिंसिपल कौन है, पर वो किसी भी वजह से, किसी भी वजह से उसके खिलाफ केस फाइल नहीं कर सकते, तो एजेंट को पकड़ लेंगे। क्या हम इतना लिख सकते हैं एग्जाम या फिर इतना अपने दिमाग में बिठा सकते हैं? If yes, that is more than sufficient, right? जब स्टैट्यूट एग्जाम्पल नहीं दे रहा उसका, <laughs> ठीक है। चलो अब मुझे एक बार बता दो फाइनली पूरा कॉन्ट्रैक्ट आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा, आपको समझ में आया नहीं आया, कॉन्फिडेंट फील कर रहे हो? अगर आप कॉन्फिडेंट फील कर रहे हो अबाउट दी सब्जेक्ट, एक बार कॉन्फिडेंट टाइप करेंगे चैट बॉक्स में। कॉन्फिडेंट तो चलो बड़ा हो जाएगा, सी टाइप करिए।
आईपीसी खत्म हो जाए बच्चे, वो मेरी ज़िम्मेदारी है, क्या कब तक खत्म होगा वो मैं करा दूँगा, वो अपनी पेस पे ही चलेंगी चीजें बच्चे, मैं किसी भी चीज को रश नहीं करने वाला इन टर्म्स ऑफ टाइम, ठीक है। हम अपने हिसाब से चलेंगे चीजों में, आपकी बस अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करते चलो, मैं अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करता चलूँगा। हाँ एक बात है, ये इस, इसने बच्चे ने मेरे को एक बात याद दिला दी कि अब देखो कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया है तो सैटरडे का हमारा स्लॉट अवेलेबल हो गया है, तो जो आईपीसी क्लास होती थी केवल फ्राइडे को, अब वो फ्राइडे को भी होंगी सैटरडे को भी होंगी। तो आईपीसी क्लास फ्राइडे को सात बजे, नौ बजे और सैटरडे को पाँच से सात बजे। तो आईपीसी को हम लोग देखो, मैं सब्जेक्ट नहीं भगाने वाला, मैं ये है टाइम ज्यादा दे दूँगा पर कराऊँगा उसी पेस में, क्योंकि फिर कोई फायदा नहीं, भगाने में कोई फायदा नहीं है। भगाने के लिए तो देखो भैया आपको कहीं और जाना पड़ेगा, यहाँ पे भगाने वाला सिस्टम नहीं है। यहाँ पे चलेंगे अपने अपनी अपनी गाड़ी वो है इलेक्ट्रिक स्कूटर है, उसकी मैक्सिमम स्पीड चालीस है, ठीक है, उससे ज्यादा वो चलती नहीं है, तो टाइम ज्यादा लगेगा पर पहुँच जाएँगे डेस्टिनेशन पे, ठीक है। और जो आ, बाकी तो ठीक है, देखो कॉन्स्टी वगैरह में तो टाइम लगेगा, तो मुझे लग रहा है जो मेजोरिटी ऑफ द बच्चे हैं वो आ, समझ रहे हैं चीजों को और परस्यू भी करना चाह रहे हैं, और वो बहुत अच्छी बात है। उसको बस आप लगे रहो, अभी कुछ मत सोचो ज्यादा, कुछ भी प्लान आउट मत करो, बस क्लासेस को अटेंड करते रहो। और कभी कोई एग्जाम आ रहा है तो खुद से आगे पढ़ लो, और कोई चीज ना समझ में आए तो मैं हूँ, मेरे से पूछ लिया करो, it is not necessary, exam वगैरह की नीड्स को पूरा करते रहो। पर हाँ ज्यादा टाइम नहीं है, ये जो, जो भी हम लोगों ने शुरू की है कहानी वो समय से खत्म हो जाएगी, ठीक है। चलो अब कॉन्ट्रैक्ट पे मैंने सभी को बोला है स्टैट्यूट को रिवाइज करना है, हम सभी को केस लॉ की सीरीज खत्म होने से पहले सभी को स्टैट्यूट को रिवाइज करना है, बोल बोल के, बोल बोल के। जब बोला करो केवल पढ़ा मत करो, केवल पढ़ा मत करो ऐसे करके, एक तो एकांत पकड़ लो बिल्कुल कोना अपना, और बोला करो, अपने मुँह से बोला करो, रीड आउट किया करो, उससे आपका बोलने, इंग्लिश बोलने में भी पकड़ आएगी। रीड आउट किया करो, कान में सुनाई देना चाहिए, रीड आउट करोगे कान में सुनाई देगा। धीरे धीरे बीस बीस सेक्शन के सेट बनाओ, जैसे बीस बीस के साइड सेट बनाते हैं ना, आप ये वाले सेट बनाओ बीस बीस सेक्शन के, खत्म कर लेना। मैं next to next week contract पे केस लॉ सीरीज शुरू कर रहा हूँ, तब तक मेरे को तैयार चाहिए आप लोग, ठीक है। चलो थैंक यू सो मच इतना लंबा समय बनने के लिए, बच्चे बने रहने के लिए, बच्चे आपको सबके पेशेंस के लिए सच में मैं आप सभी लोगों को बधाई दूँगा। आप सब, सब में दम है, काफी बच्चे भाग भी गए बट आप लोग अभी भी हो, which is very good. Saturday वाले दिन आप लोग कुछ करोगे पक्का, मेरा विश्वास है। Bye bye, very good night. Sunday को थोड़ा सा एंजॉय करना, ठीक है, पर पूरा भी बर्बाद मत करना। मिलूँगा मैं आपको मंडे को, बाय बाय। हाँ डाउट कल है, कल ग्यारह बजे से शुरू हो जाएगा।